एक बच्चा जो 21 किलोमीटर का पर्वत उठा ले, सात कोस का, उसके लिए लोग उसकी पूजा नहीं कर रहे, डंडे लगा रहे हैं कि ले कृष्ण हम हाथ हटा ले तो हम गोवर्धन उठा लेंगे।
सही।
इससे ब्रज की भक्ति का पता चलता है। पर ये आठ प्रकार की जो नायिकाएं हैं, वो आठ प्रकार की नायिकाएं सात प्रकार के सात्विक भावों का जब अनुभव करती हैं तो छप्पन भोग की संख्या तैयार होती है।
हेलो इंडिया, Connect With अंतःकरण में आप सभी दर्शकों का फिर से स्वागत है और मैं हूं आंचल वर्मा। दोस्तों, आज मेरे साथ बहुत ही खास मेहमान हैं। आप लोग सब उनसे भली भांति परिचित हैं। ये जिस परिवार से है वहां 38 पीढ़ियों से श्रीमद् भागवत कथा एवं अन्य आध्यात्मिक प्रवचनों की परंपरा चली आ रही है। केवल 7 साल की उम्र में ही इन्होंने गीता पर प्रवचन देना शुरू कर दिया था। मैं बात कर रही हूँ pundrik goswami महाराज की। आपका बहुत बहुत स्वागत है महाराज जी।
नमस्कार, जय राधा रमन, राधे राधे जी।
राधे राधे। आ, पुंडरीक जी, मैं सबसे पहले बात करना चाहूंगी चैतन्य महाप्रभु जी के बारे में, आ, क्योंकि आपके पूर्वज गोपाल भट्ट गोस्वामी जी उन्हीं के शिष्य रह चुके हैं। तो चैतन्य महाप्रभु के बारे में ऐसा कहा जाता है कृष्ण के अवतार बताए जाते हैं और परम भक्त उनको कह सकते हैं। ऐसा कहा गया कि अंतिम समय में उन्होंने जगन्नाथ जी के वो विग्रह में ही समा गए थे। इसके पीछे के बारे में थोड़ा सा बताइए, क्या कहानी थी?
भगवान समय समय पर अलग अलग रूपों में प्रकट होते हैं धर्म की स्थापना के लिए।
हम्म।
श्री कृष्ण ने गीता में कहा, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्।
हम्म। हम्म।
तो धर्म के अलग अलग एक प्रकार से संस्मरण है, स्टेजेस हैं, या कहिए धर्म के स्वरूप हैं। उसमें एक धर्म का स्वरूप है युग धर्म।
हम्म।
युग धर्म का मतलब आज की भाषा में मैं आंचल जी कहूँ तो धर्म को रेलेवेंस कहना, युग मतलब युग के हिसाब से।
हम्म, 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 हम्म।
जैसे हम आप दो बैठ के यहाँ संवाद कर रहे हैं तो ये भी ज्ञान को आज के हिसाब से प्रस्तुत करने की प्रक्रिया है कि सोशल मीडिया और इन माध्यमों तक हमारे मूल संदेश जा सकें।
हम्म।
तो उसी प्रकार से युग धर्म की तुलसीदास जी ने मानस में लिखा कि यही कलिकाल न साधन दूजा, जोग यज्ञ जप तप व्रत पूजा, राम ही सुमरिये गाइये राम ही, संतत सुनिए राम गुण ग्राम ही।
हम्म।
इस कलयुग में भगवान के नाम से बड़ा कोई साधन नहीं बचा।
बिल्कुल।
तो इसीलिए चैतन्य महाप्रभु के रूप में श्री कृष्ण प्रकट हुए, जिससे वो युग धर्म हरि नाम संकीर्तन की इस विश्व में स्थापना कर सके।
अच्छा।
जैसे श्री कृष्ण ने यज्ञ किया, क्योंकि द्वापर के समय यज्ञ युग धर्म है।
हम्म।
एक बात समझिएगा, श्री राम ने तपस्या की, क्योंकि सतयुग के त्रेता के समय तपस्या युग धर्म है।
ओके। हम्म, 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 हम्म। ओके।
इसी प्रकार से कलयुग का जो धर्म है वो केवल हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम ही। तुलसीदास जी की एक चौपाई तो बड़ी प्रसिद्ध है, कलयुग केवल नाम अधारा, सुमिर सुमिर नर उतरहि पारा।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब इस कलयुग में एक ही साधन भगवान का नाम है, जिसको चैतन्य महाप्रभु ने स्थापित किया आज से 500 वर्ष पहले नवद्वीप के गांव में, जो कलकत्ता से लगभग 3 घंटा दूर है।
हम्म।
चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्ण और राधा रानी एक साथ उस रूप में प्रकट हुए।
अच्छा।
एक और इसके पीछे प्रसंग आता है, और वो भगवान हैं, इसकी सब ग्रंथों ने, सभी लोगों ने स्वीकृति की है। उसमें सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ भक्तमाल, जो कि विश्व में सारे हमारे सनातन धर्म की जितनी शाखाएं संप्रदाय वो उसे मानती हैं, वो भी उन्हें भगवान कहकर, चैतन्य महाप्रभु को श्री कृष्ण का ही रूप कहकर स्वीकार करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऋषियों ने तपस्या करके पूछा कि प्रभु हमें ये बताइए मानव का धर्म क्या है, तो भगवान राम के रूप में आए।
हम्म।
तब ऋषि ने तपस्या करके पूछा बताइए ईश्वर की पराकाष्ठा क्या है, तब भगवान कृष्ण रूप में आए। फिर ऋषियों ने तपस्या करके पूछा ये बताइए भक्त कैसा होना चाहिए, भक्ति क्या है, तब भगवान चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए, जिन्होंने इस पूरी धरती को भक्ति का संदेश दिया।
हम्म। वो चैतन्य। हम्म। हम्म।
आज विश्व में जितना हरिनाम संकीर्तन हो रहा है, गायन के, नर्तन के भावना से, वो सब चैतन्य महाप्रभु की कृपा से।
हम्म।
मीराबाई भी चैतन्य महाप्रभु से मिली हैं, संत तुकाराम मिले हैं, नामदेव जी मिले हैं, यहाँ तक कि गुजरात से लेके महाराष्ट्र से लेके कन्ना कर्नाटक से लेके हर प्रांत में चैतन्य महाप्रभु ने भ्रमण किया और अंत में 18 वर्ष उन्होंने जगन्नाथपुरी में व्यतीत किए वृंदावन से जाने के बाद।
अच्छा। हम्म। हम्म।
वहाँ एक गंभीरा नाम की जगह थी। गंभीरा एक छोटी सी कोठरी को कहते हैं उड़िया भाषा में, उड़ीसा में है पुरी।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो वहाँ ऐसी कोठरी थी कि उनके पैर छत तक चले जाते थे और श्री वृंदावन के वियोग भाव में हे कृष्ण हे कृष्ण कह के चैतन्य महाप्रभु उस समय विराजमान रहते।
हम्म। हम्म।
राधा रानी में अष्ट प्रकार के सात्विक भाव होते हैं। ये बहुत बात डीप हो गई, मतलब अंग्रेजी में बोलो तो सिम्टम ऑफ लव, जो राधा रानी में है, जिसमें स्वेद है, रोम है, कंप है, ये सब चीजें सिम्टम ऑफ लव हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
वो चैतन्य महाप्रभु में वो भी प्रतीत होते थे जगन्नाथपुरी के क्रम में।
जैसे जैसे एंड होता गया, जैसे कि अच्छा।
नहीं, वो हर समय जब भगवान के साथ प्रेम होता है तो देखिए जब शुद्ध प्रेम होता है तो उसके सिम्टम होते हैं ना, उसकी अपनी, जब आपको क्रोध आता है तो उसका एक सिम्टम है कि भाई आंखें लाल हो जाएंगी, होठ फड़फड़ाए, बीपी आपका हाई हो जाएगा, व्हाटसोएवर।
हम्म, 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 हम्म। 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 हम्म।
ऐसे ही शास्त्रों में प्रेम के भी सिम्टम कहें, उसको बोलते हैं आठ सात्विक भाव।
ओके।
अच्छा।
हालांकि नए व्यक्ति के लिए समझना कठिन होगा थोड़ा, अब मेरे ऊपर 38 पीढ़ियों की यही कृपा है कि मैं ये चीज़ उनसे समझ पाया।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
तो वो सात्विक भाव चैतन्य महाप्रभु में प्रतीत होते थे और जब वो चरम सीमा तक पहुंच गए तब सही बात तो ये है, गोस्वामी जी ने लिखा है, जो जानत सेहु देहु जनाई, आप ही तुम ही तुम ही होई जाई, प्रिया प्रियस्या प्रतिरूढ़ मूर्तया।
हम्म। हम्म।
जैसे मीरा द्वारिकाधीश में मिल गई, ऐसे ही श्री चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ जी जगन्नाथ जी में ही मिल गए।
जगन्नाथ जी के मिल गए। हम्म।
एकदम दौड़ते हुए महाप्रभु जी, हा जगन्नाथ, एक गरुड़ स्तंभ है जगन्नाथ मंदिर में, वहां अभी भी चैतन्य महाप्रभु की उंगलियों के निशान है।
हम्म। अच्छा।
कोई भी दर्शन करने जाता है तो वहीं खड़े होकर दर्शन करता है।
ओ।
तो वहां खड़े होकर हा जगन्नाथ हा जगन्नाथ कह के जगन एकदम महाप्रभु जी ने जोर से आवाहन किया और एकदम जगन्नाथ जी की तरफ दौड़े।
हम्म।
सब लोग वहां खड़े थे और कुछ देर में पता ही नहीं चला कि चैतन्य महाप्रभु कैसे जगन्नाथ भगवान में समाहित हो गए। इसमें भी तीन प्रसंग हैं।
हाँ। अच्छा।
एक प्रसंग में महाप्रभु जी जगन्नाथ जी में समाहित होते हैं, दूसरे में समुद्र में चले जाते हैं और तीसरे में एक गोपीनाथ जी का मंदिर है उसमें समाहित होते हैं।
हाँ। इसमें क्योंकि अ, जितना मैंने पढ़ा है कि उनका अ, कुछ पता ही नहीं चला कि वो गए कहाँ हैं।
बस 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 यही मिस्ट्री है, यही मिस्ट्री है और मिस्ट्री ही गॉड को कहते हैं।
हाँ, ये मिस्ट्री है।
किसी ने स्वामी विवेकानंद से पूछा आपका गॉड मिस्टर है कि मिसेज है, तो उन्होंने कहा मिस्ट्री है।
हाँ, बिल्कुल। <laughs>
<laughs>
बहुत उम्दा जवाब। अ, जैसे ठाकुर जी को हम लोग अ, 56 प्रकार का भोग लगाया जाता है, तो इसकी संख्या 56 ही क्यों होती है? कोई अधिक या कम ऐसा क्यों नहीं? 56 प्रकार के भोजन का क्या मतलब?
देखिए, पहले तो मैं घटनाक्रम आपको कहूँ, दो तीन प्रकार के उत्तर होते हैं इसमें।
हम्म। हम्म।
मूल मूल पहली बात तो ये है कि श्री राधा रानी, श्री यशोदा मैया जब गिरिराज जी को श्री कृष्ण धारण करते हैं तो दिन में चार प्रहर होते हैं और एक प्रहर में जितना यशोदा मैया खिलाती थी उस प्रकार सात दिन तक गिरिराज जी को श्री कृष्ण ने उठाया।
हम्म।
तो जब सात दिन के बाद में यशोदा मैया ने जितनी देर का भोग बाकी था वो जब एकत्रित करके श्री कृष्ण के सामने रखा तो उसकी संख्या छप्पन हुई।
अच्छा। हाँ। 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 ओके।
ये भी एक उसकी मुख्य रूप से घटना को ऐसे भी जोड़ा जाता है।
कहानी है। हम्म, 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 हम्म।
दूसरी बात ये समझिएगा, चर्ब चोष्य लेह भच्च भोज्य अम्ल तिक्त कटुकसाय मधुर, सात प्रकार के रस होते हैं।
हम्म। हम्म।
जीभ के ऊपर सात प्रकार के रस लेने की ऊर्जा है।
अच्छा।
चर्ब चबाने वाला, चोष्य चूसने वाला, लेह जैसे हलवा, इस प्रकार के सप्त रसों का भेद जिह्वा के ऊपर होता है।
हम्म। अच्छा।
तो भारतीय वैज्ञानिक ऋषियों ने उस समय जिह्वा के ऊपर उत्पन्न होने वाले जितने प्रकार के रस हैं उन सबसे एक एक पकवान का निर्माण किया जो परमात्मा को समर्पित करके भोग लगाया गया।
ओ। ओके।
तो ये एक दूसरी और एक संख्या अलग प्रकार से विधिनीत होती है।
हाँ, हाँ। हाँ।
इसके पीछे हजारों और व्याख्याएं मिल सकती हैं।
हाँ, हाँ।
अब तीसरी एक और बात है, वो ये भी है कि ये जितनी सखियां हैं, राधा रानी हैं, ये सब रस शास्त्र की दृष्टि से देखूं तो ये सब भोग का मतलब क्या होता है? भोग का मतलब केवल चीज नहीं होता, भोग का मतलब होता है किसी चीज को लेना। जैसे मैं ये पानी लूं तो इसका मतलब है कि मैंने इसको, इसका भोग किया।
स्वीकार करना। हम्म।
मैं इस कुर्सी पर बैठा हूं अभी, तो मैं इस कुर्सी का भोग कर रहा हूं, इसको स्वीकार कर रहा हूं।
पता स्वीकार किया इसको। हम्म हम्म हम्म।
तो सात प्रकार, जो आठ प्रकार की नायिकाएं हैं, जिसमें है विप्रब्दा, बाखट सज्जा, स्वाधीन भर्तृका।
हम्म।
ये जो शब्द मैं बोल रहा हूं, अगर इनके अर्थ समझने तो कम से कम 10-15 वर्ष तक संस्कृत और इस संस्कृत साहित्य को पढ़ना पड़ेगा, तब इनके शब्द आएंगे, इसलिए मैं ज़्यादा व्याख्या में नहीं जा रहा।
समझ रही। बिल्कुल।
पर ये आठ प्रकार की जो नायिकाएं हैं, वो आठ प्रकार की नायिकाएं सात प्रकार के सात्विक भावों का जब अनुभव करती हैं तो 56 भोग की संख्या तैयार होती है।
हम्म।
इतनी व्याख्या ही पर्याप्त है, पूरी व्याख्या समझने 2 घंटे की व्याख्या लगेगी।
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल। अ, ऐसे में कई बार लोगों के प्रश्न मन में उठते हैं, खासकर बच्चों के मन में, कि जब ठाकुर जी या भगवान जब भोग स्वीकार नहीं करते हैं क्योंकि वो खाते नहीं दिखते हैं, तो फिर भोग क्यों लगाते हैं?
देखिए, जब हम भगवान के सामने कोई वस्तु रखते हैं ना, तो केवल वस्तु नहीं रखते, उसके साथ साथ अपनी कामनाएं भी रखते हैं, उसके साथ साथ अपनी प्रार्थनाएं भी रखते हैं, उसके साथ साथ अपनी इच्छाएं भी रखते हैं, उसके साथ साथ अपने अनुभव भी रखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो भी तो नहीं दिखता। जब आप भोग सामने देते हो थाली, तो केवल थाली थोड़ा ना देते हो, उसके साथ प्रार्थना भी देते हो, भावना भी देते हो, कामनाएं भी देते हो, इच्छाएं भी देते हो, कितनी सारी चीजें देते हो।
हम्म। क्योंकि ईश्वर तो भावनाओं का ही भूखा है, भूख का।
हाँ, वो सारी चीजें तो सामने रखते हो, वो भी नहीं दिखती।
हाँ। हम्म हम्म।
और हमारी ब्रज की भावना क्या है कि ये सब चीजें जब भगवान के सामने जाती हैं और पुजारी जी पर्दा लगाते हैं, तो ठाकुर जी उसी समय खड़े होकर देखते हैं इसमें क्या क्या आया है।
हम्म।
इसमें केवल लड्डू नहीं आई है, कचौरी नहीं आई है, पूरी सब्जी नहीं आई है, हलवा नहीं आया है, बल्कि उसके साथ साथ भावनाएं भी आई हैं, प्रार्थनाएं भी आई हैं, उसके साथ साथ कामनाएं भी आई हैं, उसके साथ साथ इच्छाएं भी आई हैं, जिन्हें क्या क्या आया है।
उसमें भक्त, हाँ, भक्त की। हम्म।
तो सच्ची बात तो ये है कि पहले ये ले लें भगवान, जब तो पूरी तक पहुंचेंगे, <laughs> जब तक रोटी तक पहुंचेंगे, जब तक तो आप तो धरी हुई चीज को रखेंगे।
हाँ। हम्म।
तो भगवान उसी समय अपनी कृपा का तराजू लगाते हैं।
अच्छा।
आपकी जितनी भावना होती है उसको ले लेते हैं और उतनी कृपा उसमें रख के दे देते हैं।
हाँ।
इसलिए जाते समय उसका नाम लड्डू होता है, आते समय उसका नाम प्रसाद होता है।
ओके, मतलब एक तरह से कि जिस भावना से तुमने जितना दिया है तराजू में तोला, उतना ही तुमको मिलेगा।
उतनी उतनी कृपा उसमें मिलेगी, उतना प्रसाद उसमें मिलेगा। और एक और बात है, भगवान खाते हैं या नहीं खाते, ये कोई तर्क की बात नहीं है, ये भी भावना की ही बात है।
हम्म, भावना की बात है।
अगर आपने सच्ची भावना से रखा, कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं, बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं।
हम्म। हम्म।
राम भी तैयार हैं, बेर भी बाजार में मिलते हैं, शबरी की खोज बाकी है।
बिल्कुल। आप राधा-रमण मंदिर के आप 38वें आचार्य हैं, वहां पर किस तरह ठाकुर जी को भोग लगाया जाता है?
अरे वहाँ तो मैं कहूँ जो पवित्रता सबसे बड़ी, आज हमारे यहाँ 500 वर्षों से अखंड अग्नि जल रही है।
हाँ।
हम गोस्वामी लोग उसके ऊपर सारा भोजन बनाते हैं।
अच्छा।
जिस प्रकार से हरिभक्ति विलास नाम का एक ग्रंथ है, जो कि गोपाल भट्ट गोस्वामी जी ने ही लिखा था, उस ग्रंथ में भोग बनाने की प्रक्रिया लिखी है।
हम्म। अच्छा। ओके।
अपरस क्या बनना है, सपरस क्या बनना है। हमारे मंदिर में जमीन से नीचे उगने वाली एक चीज भोग नहीं लगती। आपको जानकर आश्चर्य होगा, कुकर का प्रयोग नहीं होता, रेफ्रिजरेटर का प्रयोग नहीं होता, माइक्रोवेव तो है।
फिर इतना भोग कैसे बनता है?
अब यही तो अन्नपूर्णा की कृपा है। पहली जो भारतीय मूल परंपरा है उस हिसाब से भोग लगाया जाता है।
हम्म।
बड़े बड़े वो पीतल के जो टहनियाँ होते हैं, उसका मुंह छोटा होता है, उसको हमारे यहाँ डोलची बोला जाता है।
हम्म।
उसमें कैसे छौंक लगती है, कैसे कैसे उन घड़ों के भीतर जो चावल जब सिद्ध होता है तब उसका जो स्वाद है वो जीवन में स्वास्थ्य देता है।
हम्म। हम्म।
कुकर में तो जब हम रखते हैं तो चावल में विस्फोट होता है, दाल विस्फोट लेके पकती है।
अच्छा।
पर हमारे यहाँ जो मूल पद्धति से प्रसाद जो बनता है, पूरी ध्यान रखा जाता है, उसमें कुएं के जल का प्रयोग होता है। वो अग्नि के ऊपर पुरानी पद्धति से गोस्वामी लोग उसको पहले सिद्ध करते हैं, बनाते हैं, उसके बाद में फिर ठाकुर जी के सामने भोग धरा जाता है और उसके पीछे फिर बढ़िया सुंदर पद गाए जाते हैं, रिजा रिजा के, रुच रुच भोग लगाओ रसिया।
अच्छा। उसको बना हम्म। हम्म।
केवल धर दिया कि हाँ बस भगवान ने। अच्छा एक चीज बताइए, जब कोई घर में भोग लगाता है तो क्या-क्या गिनता है कि आज कितना भोजन बनना है।
हम्म।
ठीक है, मैं हूँ, मेरी वाइफ है, मेरा हस्बैंड है, मेरी सन है, मेरी डॉटर है, दो गेस्ट हैं, तो हम छह लोग हैं, तो छह लोगों का खाना बनाता है और भोग लगाता है।
हम्म।
तो भगवान का तो उसने बनाया ही नहीं, तो भगवान क्यों खाएंगे? तो अगर अगर भगवान के लिए भी बनाया होता तो भगवान जरूर खाते हैं।
तो ऐसा भी हो सकता। हम्म।
हम लोग जब अपने घरों में बनाते हैं तो अपनी तो काउंटिंग करते हैं, भगवान की तो काउंटिंग करते ही नहीं।
हम्म।
हमारे राधा-रमण मंदिर में जितना भोग बनता है उसमें भगवान के लिए ही बनता है और उनको यही कहा जाता है कि आपके लिए बनाया है, आप आरोगो, कुछ बच गया तो हम लोग आरोगेंगे।
आपके लिए है। हम्म। हम खाएंगे। हम्म।
मेरे पिताजी कभी कभी कहते थे कई जगह भोग भी इसलिए लगता है क्योंकि थाली पूरी वापस आ जाती है। जिस जगह अंदर से थाली मज के पुच के आने लगी तो कई लोग तो भोग लगाना भी बंद कर देंगे कि <laughs> हमारे लिए खाने को नहीं बचा, हम क्या करें।
अच्छा। वही चीज़ है, बिल्कुल बिल्कुल। आपने बात की है अपरस और सपरस की। ब्रज में अपरस-सपरस की रिवाज है और ऐसा कहा माना जाता है कि जो भोग बनाते हैं या जो सेवा करते हैं उनको कोई भी व्यक्ति छू नहीं सकता है। क्या है ये रिवाज?
देखिए, पवित्रता, परमात्मा को पवित्रता बहुत प्रिय है और हमारी भारतीय मनीषा ने पवित्रता पर बहुत ध्यान दिया है।
हम्म। पवित्रता की बात करें तो पवित्रता की परिभाषा बहुत गहरी है। पवित्रता शरीर की या आत्मा की?
हर चीज की।
एक चीज को भी हल्का नहीं किया जा सकता। आत्मा की आत्मा के स्तर से, मन की मन के स्तर से, शरीर की शरीर के स्तर से।
हम्म। क्यों?
शरीर आत्मा जैसा पवित्र नहीं हो सकता और आत्मा शरीर जितनी गंदी नहीं हो सकती।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आत्मा तो शरीर जितनी गंदी नहीं हो सकती, वो तो शुद्ध सात्विक है।
हम्म।
इसलिए आत्मा आत्मा के स्तर पर, आत्मा कैसे पवित्र होती है? आत्मा तो सदा पवित्र ही है, उसके ऊपर माया का जो लेप है वही उसकी अपवित्रता है।
हम्म।
जैसे चांदी के ऊपर ऑक्सीडाइज चढ़ जाता है, चांदी काली नहीं हो जाती, रगड़ो तो साफ हो जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो आत्मा आत्मा के स्तर से पवित्र होगी, शरीर शरीर के स्तर से पवित्र होगा, मन मन के स्तर से।
हम्म।
मेरा शरीर बहुत पवित्र है, आत्मा बहुत पवित्र है, मन पवित्र नहीं है, तो भी मैं काम पूरा नहीं कर सकता।
हम्म।
तो इसीलिए आप ये कहो कि मेरी गाड़ी की सीट तो साफ है, बाहर बहुत गंदी है, तो मैं क्या करूं?
हम्म।
आप जब किसी ड्राइवर को गाड़ी साफ करने के लिए देते हो तो आगे से पीछे तक सफाई करनी होती है, बोनट खोल कर भी सफाई करनी होती है।
हम्म।
इसी प्रकार से एक कार क्लीनिंग आगे से पीछे तक सब कुछ होती है, एक हाउस क्लीनिंग आगे से पीछे तक सब कुछ होती है। उसी प्रकार से हमारे अस्तित्व में भी जब हम पवित्रता का विचार करते हैं तो सब कुछ उसमें आता है।
हम्म।
दृष्टि की पवित्रता, आंख से देखना भी अच्छा कीजिए, कानों की पवित्रता, सुनना भी अच्छा कीजिए, आप चलने की पवित्रता, अच्छे रास्ते पर चलिए।
हम्म, वही। हम्म।
तो एक प्रकार से पवित्रता ही अपरस और सपरस का अंतर है।
अच्छा।
मूल उसमें बात ये होती है कि जब हम अपरस धारण कर लेते हैं उसका मतलब ये होता है कि अब हमारा लौकिक कोई संबंध नहीं है, अब हमारा संबंध श्री ठाकुर जी से, हम भगवान के हैं। अभी ना मैं कोई हस्बैंड हूँ, ना कोई वाइफ हूँ, ना कोई फादर हूँ, ना कोई सन हूँ।
हम्म।
मेरा ये जो सोशल रिलेशनशिप्स हैं ये नहीं है।
जिसे कहते हैं लौकिक रिश्ता नहीं है।
हाँ, जो ही मैं बोला, लौकिक संबंध नहीं है, अभी केवल पारमात्मिक संबंध है कि ये मेरे ठाकुर जी हैं और मैं उनका सेवक हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इसी को अपरस कहते हैं कि मैं अभी इस तरफ हूँ, इस, इस तरफ मेरा संबंध है।
हम्म।
जैसे ऐसे समझिए कि एक, एक कोर्ट में कोई एक सामने व्यक्ति आया जिसके ऊपर केस लगा हो, और आश्चर्य की बात है कि जो वकील है वो भी उसका रिश्तेदार है, पर अब अभी इस समय वकील उसका भाई नहीं है, वो अपना उस समय वो एक कोर्ट के अंदर खड़ा हुआ पेशी करने वाला एक लॉयर है, एक एडवोकेट है, इसके अलावा कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म, वो अपना रोल निभा रहा है। हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकता है उसकी वाइफ कटघरे में हो, हो सकता है उसका कजन कटघरे में हो सकता है उसका फ्रेंड हो और उसके अगेंस्ट लड़ रहा हो, कुछ भी हो सकता है।
हम्म, हम्म।
पर वो उस समय जो, जो कई बार तो मैंने ये भी देखा है, एक मेरे परिचय की जान पहचान की घटना है कि कटघरे में एक व्यक्ति खड़ा था और उसी का दूर का कजन उस कोर्ट का जज था।
हम्म।
ओह!
पर वो उस समय एज अ कज़न बिहेव नहीं कर सकता, चाहे वो कितना भी जानता हो, हस्बैंड वाइफ भी एक दूसरे को हाय हेलो नहीं कर सकते, क्योंकि वो कोर्ट का प्रोटोकॉल है।
कज़न में हाँ। हुँ।
इस समय वो जज है, वो इस समय एक लॉयर है, वो क्रिमिनल है और सामने लोग गवाह बैठे।
हुँ।
ये एक उसका ऐसे ही मंदिर का एक डेकोरम है।
हुँ।
ये व्यक्ति अपरस में, अपरस में मतलब इस समय राधा रमण जी का है, इस समय ये राधा वल्लभ जी का है, इस समय बांके बिहारी जी का है, इस समय इसका कोई लौकिक संबंध नहीं।
अच्छा। ओके।
और उसी पवित्र अपरस इसी को कहते हैं, अपरस, अपर रस मतलब ये ऊपर के रस में अभी, उस रस में जो कभी कम नहीं होता है।
तो अपरस की स्थिति में उसको हुँ। हुँ। हुँ।
सपरस का मतलब सबके जैसा रस। पहला घूंट पीजिए बहुत अच्छा लगेगा, दूसरे घूंट में कम, तीसरे घूंट में कम, चौथे घूंट में कम, पांच घूंट के बाद क्या हो गया, अब मुझे नहीं पीना।
हुँ।
पर वहीं भक्ति का रस कैसा है, जो धीरे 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 बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। तो अपरस का मतलब क्या है, कृष्ण का, और सपरस का मतलब क्या है, सामान्य, सब जैसा।
सभी हुँ, हुँ, हुँ।
और इस दोनों चीज में पवित्रता का ही ध्यान रखा जाता है।
हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
उसी हिसाब से भोजन बनता है, उस हिसाब से पहनना, उस हिसाब से चलना, उस हिसाब से छूना, हर प्रकार का डेकोरम उसमें फॉलो होता है।
हुँ। किया जाता है। अ, जैसे कि अगर घर पे किसी भगवान की प्रतिमा में प्राण-प्रतिष्ठा की जाए, तो ऐसा कहा जाता है कि फिर उस स्थान को आप छोड़ नहीं सकते या उस स्थान को फिर कहीं और शिफ्ट नहीं कर सकते, हटा नहीं सकते, ऐसा है?
बिल्कुल है, प्राण शब्द ही आप समझ गए।
हुँ।
अब नॉर्मल भाषा में कहूँ तो लिविंग, और वैसे देखा जाए तो कॉन्शियसनेस को प्राण कहा जाता है।
हुँ। हुँ।
तो जब किसी में प्राण प्रतिष्ठा हो जाती है तो उसको फिर जीवंत समझा जाता है। जीवंत का मतलब कि वो जीवित वास्तविकता में वहां उपस्थित है। तो जैसे आप घर की किसी परिवार के सदस्य को अकेला नहीं छोड़ते, जैसे अगर आपने पुत्र की भावना रखी, ठाकुर जी के साथ वात्सल्य भाव रखा है, जैसे छोटे बच्चे को नहीं छोड़ते।
हुँ। हुँ।
अगर पित, पिता का भाव रखा है तो अकेले पिताजी को भी घर में नहीं छोड़ते। घर वाला भी कोई नहीं है तो कोई ना कोई केयर टेकर बोलते हो, किसी न किसी को बोल करके जाते हो। ऐसी भक्ति का मतलब तो यही है ना कि भगवान के साथ कोई अपना संबंध बना लेना।
अच्छा। हुँ।
और संबंध बनाने के बाद जब घर में भगवान का विग्रह होता है तो फिर इसीलिए उसको जीवंत माना जाता है, जैसे परिवार का कोई सदस्य है।
हुँ।
और इसी कारण से अकेले छोड़ने का की आज्ञा नहीं है। पर बड़ी बात तो यही है, कभी-कभी ऐसी परिस्थिति होती होगी तो हमें भावना करनी चाहिए, केयर करनी चाहिए।
हुँ।
जैसे घर में कभी-कभी किसी कारण से किसी बड़े को अकेला भी छोड़ना पड़े तो हम किसी न किसी माध्यम से पूछते रहते हैं, उसकी केयर करते रहते हैं। ठीक है, आज के समय फ़ोन है, पर 10-20 साल पहले फ़ोन नहीं भी था तो फिर भी कोई ना कोई भावना से उससे कनेक्ट रहते थे, केयर करते थे।
हुँ, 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 हुँ।
तो ठाकुर जी के लिए वैसी केयर करनी चाहिए, वो भी भगवान स्वीकार करते हैं। तो इसलिए प्रतिष्ठित मूर्ति को जीवंत विग्रह समझा जाता है।
और प्रतिष्ठा क्या काम करती है तो 22 तारीख रामलला के रूप में ही पता चल गया। जो मूर्तिकार था वो ही कह रहे थे कि मैं ही देख के नहीं इस पहचान पाया कि ये विग्रह मैंने बनाया है।
हुँ, बिल्कुल। कि मैंने बनाई है, हाँ।
इसका मतलब प्राण प्रतिष्ठा क्या करती है अगर ठीक से होती है तो आप समझ ही सकते।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
वही विग्रह ही बदल गया, उसके अंदर साक्षात प्राण विराजमान हो गए।
हुँ।
इसलिए जब भी घर में वैसे भी उल्टी सीधी मूर्ति, लोग शोपीस की तरह भगवान की मूर्तियां रख लेते हैं, वो सब नहीं होना चाहिए।
हाँ। अच्छा।
सम्मान से रखनी चाहिए, उसमें प्रतिष्ठा करनी चाहिए। और प्रतिष्ठित मूर्ति नहीं होती ना तो उसमें नेगेटिव एनर्जी आ जाती है, फिर घर में उत्पात होना शुरू होते हैं, फिर आदमी परेशान होता है इधर से उधर।
ओह!
तो हर चीज़ के विषय को हमें अच्छे से सम, अब सीधी बात है, आप इस रूम में कोई ऐसा प्लांट लगा दीजिए जो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा छोड़ता हो, तो आपको इस रूम में सफोकेशन फील होना शुरू हो जाएगा।
हुँ।
और ये ग्रीनरी लग रही है, उससे आपको बहुत अच्छा फील हो रहा है, गुड टू सी है, गुड टू स्मेल है, है ना, गुड टू इवन पूरा एटमोसफियर अच्छा हो गया।
हुँ। हुँ। लेकिन बहुत सारे जैसे अ, आम लोगों के मन में ये चीज़ रहती है भगवान जी स्थापित हो गए हैं, तो अभी सब सब सही है। तो अगर अब जैसे आपने कहा कि अ, प्राण-प्रतिष्ठा नहीं है तो कभी-कभी अगर वो नॉर्मल मूर्ति है और उसमें कोई नेगेटिव वाइब्रेशंस आए तो ऐसे में इंसान इसको फिर कैसे समझे?
तो इसका मतलब ये है कि उससे भूल हो रही है, वो ठीक से सेवा करे। भगवान जी वहां विराजमान हैं तो भगवान जी की वो ठीक से सेवा करे।
अच्छा। हाँ, हाँ।
बिल्कुल भगवान विराजमान हो गए।
ओके।
सीधी बात है, ये प्लांट हमारे पीछे लग रहा है, इसको मैं पौधे पानी नहीं दूंगा, इसको बेटर सनलाइट नहीं मिलेगी तो ये सूख जाएगा।
हुँ। हुँ।
उसी प्रकार से भगवान का विग्रह सामने है तो हम अपने भाव से, हमारी जितनी ताकत हो, मैं ये नहीं कह रहा कि दिन भर लगे रहना है, पर डोंट बी लेजी ऑल्सो.
ओके। हुँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। कि मतलब रख के भूल ही गए।
हाँ, नहीं भूल गया या ये सोचा भगवान तो सब अपने आप ही कर लेते हैं, हमें कुछ करने की क्या जरूरत है, वो तो सब पूर्ण है, उसको क्या खिलाना, क्या नहलाना, क्या सुलाना।
हाँ। अ, हाँ, वो तो सब देख ही रहा है। हुँ। हुँ।
ये फिर हमारा कहीं ये स्टेटमेंट आलस्य तो नहीं है। If we are occupy somewhere तो समझ में आती है।
हुँ।
आप, मैं कह रहा हूँ पूजा कर रहे हो, छोटा बच्चा आपको बुला रहा है, तो मैं कहूंगा एक मिनट पूजा छोड़ के छोटे बच्चे को गोदी में लो, नो प्रॉब्लम। आपका घर में माता आपको आवाज़ दे रही है और अगर आप बैठ के माला फेर रहे हो तो माला छोड़ के आवाज़ सुन के मुझे लगता है भगवान माँ के रूप में आवाज़ दे रहा है। या बच्चा, अगर आप भोग लगा रहे हो और बच्चा आ जाए कि मुझे इसमें से लड्डू खाना है, खाने देना, क्या पता गोपाल जी उस बच्चे के रूप में लड्डू खाने आए हो, ये कोई तकलीफ नहीं है। परंतु हम आलस्य नहीं करें।
हुँ।
जनरली आदमी बड़े-बड़े स्टेटमेंट से अपनी लेजीनेस को प्रूव करता है। अरे भगवान को क्या सुलाना, भगवान को क्या खिलाना, वो तो पूर्ण है, वो आ गए, बस हमारी भावना, हम तो यही मानते हैं।
हाँ। ये तो एक एक तरह से हम अपना आलसपना दिखा रहे हैं कि उसे तो पता ही है।
ये अपना आलस्य दिखा रहे हैं। आस, उसे तो सब पता ही है हमें क्या करना है, हमें ये हमारा आलस्य है, ये एक्चुअल में हमारी भक्ति नहीं है, ये आलस्य है।
हाँ, सब पता ही है। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ। भक्ति नहीं है, राइट। बहुत समझना बहुत ज़रूरी है।
तो, तो इस चीज को बहुत डीपली समझना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
पुंडरीक जी, श्री कृष्ण ने जब उत्तरा के गर्भ में पल रहे परीक्षित की जान बचाई थी, तो क्या आज के समय में ऐसा कोई मंत्र है कि जिसे मंत्र जाप करने से ही कृष्ण जो है गर्भ में पल रहे बच्चे की रक्षा कर सकते हैं? ऐसा कुछ है?
हाँ, उत्तरा के द्वारा कहा गया है।
अच्छा।
उत्तरा ने ही जब पाहि पाहि महायोगिन देव देव जगतपते ऐसे कहकर श्री कृष्ण से प्रार्थना की थी। तो मैं तो भागवत जी की कथा कहने वाला व्यक्ति हूँ, मेरे हिसाब से पूरी भागवत जी ही मंत्र है और दुनिया का सबसे बड़ा मंत्र तो भगवान का नाम है, उससे ऊंचा मंत्र धरती में कोई नहीं दे सकता आपको।
ओके। हम्म। हम्म।
फिर भी अगर टू बी प्रिसाइज आपका क्वेश्चन जैसा है मैं कहूँ तो आपने उत्तरा की बात की, तो उत्तरा ने खुद जिस श्लोक से श्री कृष्ण को पुकारा था वो श्लोक बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म।
बल्कि आ, मैं मेरे से कोई अगर बहुत स्पेशली कोई ऐसी गर्भवती मेरी शिष्या या वैष्णवी ये जिज्ञासा करती है तो मैं तो उसको यही प्रार्थना करता हूँ कि नौ महीने में वो भागवत जी का पाठ करे और पाहि पाहि महायोगिन, ये श्रीमद् भागवत के प्रथम स्कंद का श्लोक है जहाँ उत्तरा ने श्री कृष्ण को बुलाया था।
अच्छा। ओके। हम्म।
उस श्लोक को हर अध्याय का संपुट लगा करके नौ महीने में पाठ करे तो उसकी गर्भ की भी रक्षा होगी, उसको पॉजिटिव वाइब्रेशन मिलेंगी, वो अच्छा फील करेगी, डिवाइन कनेक्ट करेगी, बच्चा भी अच्छी चीज़ें सुनेगा तो उसके जीवन में भी और अच्छी उल्लास, शांति, सुख उसको प्राप्त होगा।
हम्म। हम्म। प्राप्त होगा। तभी बोला भी जाता है ना कि अगर कोई गर्भवती महिला है, अच्छी-अच्छी किताबें पढ़ो, भगवान के गीत सुनो, और वो यही सब चीज़ें इसी वजह से कि कहीं ना कहीं इम्पैक्ट बच्चे पे बहुत ज़्यादा गहरा पड़ता ही है, क्योंकि वही बात हो गई ना, गर्भ संस्कार, आपके संस्कार वहीं से ही बनते हैं।
बहुत ज़्यादा। बिल्कुल, जो सुनते हो आप, अभिमन्यु हुआ, प्रहलाद हुए, ये सब हम लोगों ने हजारों साल पहले जान लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेडिकल साइंस ने कुछ समय पहले इस चीज़ को जाना है। जर्मनी में बहुत बड़ी रिसर्च हुई, मैंने ऐसा सुना है कि एक रूम में एक बच्चे, एक महिला को रखा गया जिसके चारों तरफ मेडिकल सारी बातचीतें थी, वही एनवायरनमेंट था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
दूसरा रहा जो लिटरेचर के बीच में रहा, तो दोनों की लाइफ में इंटरेस्ट, रुचि कैसे सर्वाइव हुए, उसके पीछे पूरी एक थॉट स्टडी हुई है।
अच्छा।
हम लोगों ने तो कब लोग से घोषणा कर दी कि भाई गर्भ के टाइम, एक चीज़ समझिए, गर्भ में जब बच्चा होता है तो उस समय उसकी हियरिंग पावर ना दसियों गुना, रिसेप्टिविटी हजारों गुना तेज होती है।
हम्म। पहले से। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप इसी रूम में लाइट बंद कर दीजिए, बिल्कुल गहन अंधेरा कर दीजिए, तो आप ऑब्जर्व करेंगे आपके कान की शक्ति तेज हो गई है, आपको दूर से आवाज़ सुनाई देना अपने आप ही हो जाएगा, क्योंकि हमारी सेंसेस आंख से दिख नहीं रहा, अंधेरा हो गया, कान हाथ छू नहीं पा रहे, तो आप कान से ज़्यादा ऑब्जर्व करना शुरू कर देंगे ऑटोमेटिकली।
ओके। हम्म। हाँ, तब हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये सिचुएशन बच्चे में तो बहुत बड़, बच्चे के अंदर सबसे पहले बाहर का कनेक्ट ही कानों से होता है।
वो छू तो सकता नहीं है, दिख रहा नहीं है अभी उसको माँ के गर्भ में।
हाँ, सुन ही रहा है।
हाँ, और वो उसने कुछ टेस्ट भी नहीं किया क्योंकि नेबल कॉर्ड से उसको खाना जा रहा है।
हम्म। हम्म।
उसने अभी तक सांस भी नहीं ली है, उसको स्मेल नहीं आती।
हम्म।
स्मेल आती तो वो नीचे मलमूत्र के पिंड में थोड़ी ना रह सकता था, क्योंकि उसकी ऑक्सीजन भी उसको नेबल कॉर्ड से जाती है।
हम्म।
ये तो मेडिकली प्रूवन है।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, हाँ।
तो उसको ना टच है, ना उसको टेस्ट है, ना उसको कुछ नहीं है। अगर वो कुछ कर सकता है तो केवल सुन सकता है।
बस सुन सकता है।
और ये हमारे यहाँ शास्त्रों में, रामायण, महाभारत, पुराणों में कब से लिख दिया गया बात।
हम्म।
इसलिए नौ महीने अच्छी अच्छी चीज़ें जरूर करनी चाहिए।
हम्म।
जो माताएं खुश रहती हैं उनके बच्चे भी सदा खुश रहते हैं। अब ये बात दूसरे बच्चे के अपना प्रारब्ध है, संस्कार है, वो भी फलित होता है, बट एवरीथिंग मैटर्स, सब चीज मैटर करती है, हर चीज उसके लाइफ में अच्छी होती है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। आसपास का माहौल, हम्म, मैटर करती है। हम्म, हम्म, हम्म।
तो यही हमारे यहाँ का विज्ञान है।
जी बिल्कुल। अ, द्रौपदी का जब चीरहरण हुआ था तब द्रौपदी ने एक बार ही श्री कृष्ण को माधव कहकर पुकारा और माधव आ गए। आज के हिसाब से भक्ति में कैसी शक्ति चाहिए कि कृष्ण को या भगवान को, जिसको भी आप मान रहे हैं, एक बार आपने पुकारा और वो आ गया आपके लिए?
मुझे ऐसा लगता है कि भक्ति में सबसे बड़ी शक्ति है कि भक्ति बिल्कुल स्पष्ट, मेरे कहने का मतलब क्लियर होनी चाहिए, मतलब ईमानदार होनी चाहिए।
हम्म। अच्छा।
सरल शब्दों में कहूं तो भक्ति कैसी होनी चाहिए?
हम्म, हम्म।
ईमानदार, बिल्कुल निर्मल।
हम्म।
रामचरितमानस में लिखा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। क्या भक्ति कपट में तो नहीं हो रही? क्या इसलिए तो भक्ति नहीं हो रही क्योंकि आ, हम ये चढ़ाएंगे और ये हमें मिल जाएगा, कुछ लेने की भावना से तो भक्ति नहीं हो रही।
हम्म, कुछ लेने की भावना से, हम्म, हम्म।
तो वो माधव, फिर वो माधव वो काम नहीं करेगा, फिर वो माधव वो काम नहीं करेगा। आप ये भी समझिएगा, द्रौपदी ने कृष्ण से भक्ति इसलिए नहीं करी है क्योंकि कृष्ण बचा लेते। अगर उसे पता होता तो पहले ही नाम वो माधव लेती।
वो पहले ही नाम ले लेती है, हाँ।
वो तो श्री कृष्ण से स्वाभाविक प्रेम करती है, उनकी भक्त है, वो तो सखी है।
हम्म।
पहले सबको पुकारा, सबको बुलाया कि जो वहां खड़े उनको बताया। क्या प्रैक्टिकल उसकी अप्रोच है। हम आप में से कोई होता तो उल्टा करता, करता कि नहीं करता?
हम्म।
बोले पता ही है भाई भगवान तो सर्वशक्तिमान है, अब द्रौपदी को बचाया तो मैं क्यों बोलूं पांच पतियों से, क्यों बोलूं मैं धृतराष्ट्र से, क्यों बोलूं मैं सीधे पुकारूं हे केशव आओ, हे केशव आओ।
हाँ। डायरेक्ट। हाँ।
पर द्रौपदी ने ऐसा नहीं किया।
लेकिन
तो अपनी भक्ति को कपट से मत कीजिए, छल से मत कीजिए। आप अपनी भक्ति को पवित्र स्पष्ट ठाकुर जी के साथ बिल्कुल ईमानदार भक्त रहिए, जितने हैं उतने रहिए, लेन देन वाली भक्ति से ऊपर उठिए। जब लेन देन वाली भक्ति से ऊपर उठेंगे तो मैं कहूंगा माधव बोलोगे तो ध व बाद में आएगा, माधव पहले खड़े हो।
हम्म, मतलब अगर जिस तरह से भक्ति का आप बता रहे हैं, अगर आज इंसान अगर इस भक्ति को समझ ले या करने लग जाए, तो एक तरह से ऐसा लगेगा कि भगवान भगवान बताओ तुम्हें क्या काम करवाना है, मैं करवाता हूँ तुम्हारा काम। एक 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 सखा वाला, राइट? कि जैसे कि आपने मुझे भक्ति का मतलब बताया, मैं इस पूरी श्रद्धा भाव से करने लग रही हूँ, तो भगवान तो एक तरह से ऐसा हो जाएगा कि ठीक है, तूने कहा ना, हो जाएगा काम, ऐसा।
मेरे कहने का अर्थ ये है कि ये तो भक्ति का अधिकार है कि आपने कहा हो जाएगा या मैंने कहा वो कह रहे हैं हो जाएगा। <coughs> मेन चीज इसमें ये है कि आपके अंदर जो भक्ति की फीलिंग है वो बिल्कुल प्योर होनी चाहिए, वो मिलावटी नहीं होनी चाहिए, वो स्वार्थी नहीं होनी चाहिए,
हम्म। अगर उसके पास कनेक्शन जोड़ना है तो जो आप अंदर से हो सीधा उससे फिर कनेक्शन
सीधा होना चाहिए। और मेरे कहने का मतलब लेन देन वाली चीज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि भगवान बचाते हैं इसलिए मैं आपकी भक्ति करूं, और नहीं बचाए तो
नहीं होनी चाहिए। हम्म। फिर भगवान पे कोसते हैं, भगवान को कोसेंगे।
हाँ, तो ये वाली चीज को चेंज करना है।
हम्म।
तो किसी मीरा को जहर मिला, मीरा ने एक भजन नहीं लिखा जिसमें उसने शिकायत की हो कृष्ण से कि मैं आपकी इतनी भक्ति कर रही हूँ, मेरे घर से निकाल दिया, मैं सड़कों पे घूम रही हूँ, रानी होती हुई भी प्रेम में प्रेम दीवानी मेरा, मीरा मेरा दर्द न जाने कोई।
हम्म। बिल्कुल।
द्रौपदी ने एक लाइन नहीं लिखी कहीं। आप देखिए पांडवों की लाइफ कितनी स्ट्रगल में चली है, जंगलों में ही रहे, उसके बाद एक तरफ शिकायतें नहीं करी।
हम्म।
हमारी प्रार्थनाओं में शिकायतें ज्यादा हैं, कामनाएं ज्यादा हैं, प्रार्थ हमारी प्रार्थना में भावनाएं कम है।
ये तो है। बिल्कुल बिल्कुल।
भावना हम क्या, हम तो दूसरे का भजन उठा, मीरा ने जो बोला वो सूर ने नहीं बोला, जो सूर ने बोला वो कबीर ने नहीं बोला, पर हमें तो कबीर बोलना पड़ता है, सूर बोलना पड़ता है, मीरा बोलनी पड़ती है, क्योंकि अपना तो मामला अंदर खाली है।
हम्म। खाली है, बिल्कुल।
तो जब अंदर का भरा होगा तब माधव बोलो, उसके लिए संबंध बनाना पड़ेगा।
हम्म।
उसके साथ सबसे पहले श्री कृष्ण के साथ संबंध बनाओ, लेन देन नहीं, आप रिलेशन बनाइए।
हम्म।
हे कृष्ण आप मेरे सखा हो, या हे कृष्ण आप मेरे पुत्र हो, या हे कृष्ण आप मेरे पिता हो, या हे कृष्ण आप मेरे स्वामी हो, या हे कृष्ण आप मेरे प्रियतम हो। कुछ एक संबंध तो बनाओ और संबंध को निभाओ।
संबंध बनाना बहुत जरूरी है। हम्म।
ये तो एक्स्ट्रा चीज है कि वो बचा लेगा।
हम्म।
एक पशु से संबंध बन जाए तो वो आपको बचाने के लिए तैयार हो जाता है।
हाँ। बिल्कुल।
एक पशु से संबंध बन जाए।
हम्म।
मैं कुछ दिन पहले बच्चों को एक चिड़ियाघर में लेकर के गया, आउट ऑफ इंडिया था, तो मैंने देखा कि वो शेर को एक जना खिला रहा था, और मुझे याद है कि उसी का एक व्यक्ति उसी टीम का जो उसको खिलाता था रोज, उसको धक्का देने लगा ऐसे खेल खेल में।
कि काट, हाँ, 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 अच्छा।
वो शेर उसको देखकर एग्रेसिव हो गया कि जो मुझे रोज खिला रहा है तूने उसको क्यों पीछे धक्का दिया।
हाँ।
तो मैं ये देख के उस दिन चौंकने लगा कि अगर शेर से संबंध बन जाए तो वो बचाने को तत्पर हो जाता है, तो जगत के पति से संबंध बन जाए तो वो क्या नहीं करेगा।
हम्म। हम्म।
पहले आप ये तो, हम तो केवल लेन देन के चक्कर में फंसे हुए हैं, इसलिए आज यहाँ जाते हैं, फिर कल वहां जाते हैं, फिर परसों वहां जाते हैं, मंगताओं की तरह इधर से उधर घूमते रहते हैं।
बिल्कुल। हम्म। ये समझनी बहुत जरूरी है भक्ति।
माया मिली न राम, हाँ, माया मिली न राम, न माया मिली न राम मिला, दोनों ही नहीं मिले।
<laughs>
और न माया मरी न मन मरा, मर मर गया शरीर, आशा तृष्णा ना मरी कह गया दास कबीर।
<laughs> हाँ। उम्दा, बहुत ही अच्छा। अ, अ, पुंडरीक जी, अ, मैंने भागवत कथा में सूत जी के बारे में बहुत सुना है, तो सूत जी के बारे में थोड़ा बताएं, कौन थे और भागवत में इनके लिए क्या कहा गया है?
ये पिता पुत्र थे, रोमहर्षण और उग्रश्रवा। यज्ञ की सूती से उत्पन्न होता है उसको सूत कहते हैं।
हम्म।
यज्ञ में एक जो कुशा सूत होती है उससे उत्पन्न जो होता है उसको सूती, उससे उत्पन्न व्यक्ति को सूत कहते हैं।
हम्म। अच्छा, ओके।
जैसे जिन्होंने तपस्या करी हो और जिनके शरीर में बहुत सारी दीमकों ने प्रवेश कर लिया हो, उसको बल्मीक कहते हैं और उससे वाल्मीकि नाम पड़ा। ऐसे ही यज्ञ की सूती से सूत नाम पड़ा। ये सब एक एक प्रोसेस है।
ओके, ओके। हम्म, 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 हम्म।
तो सूत एक ग्रुप ऑफ संत हुए एक प्रकार से, जिसमें मुख्य रूप से ये दो सूत हैं जिनको रोमहर्षण और उग्रश्रवा सूत कहते हैं, जो कि शुकदेव जी जिन्होंने भागवत जी सुनाई परीक्षित को, उनके शिष्य थे।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
और ये घूमते घूमते नैमिषारण्य एक तीर्थ पड़ता है अभी भी जो बड़ा पवित्र है, वो नैमिषारण्य तीर्थ में गए हैं और आपने शौनक नाम के ऋषि थे उस समय बहुत वृद्ध, और शौनक इस समय यूके के प्रेसिडेंट का नाम भी उसी के नाम से पड़ा है, शौनक ऋषि।
अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा, ओके।
<laughs> तो वो शौनक आदि ऋषि, वो जिसका नाम भागवत में आया सबसे पहले, तो शौनक आदि ऋषियों ने सूत जी से प्रश्न किए और वही जो उन्होंने उत्तर दिया है अट्ठारह पुराणों में की कथा सूत जी ने उन ऋषियों को सुनाई है, और मुख्य रूप से भागवत जी की कथा उन्हीं सूत जी ने शौनक जी को सुनाई है, उनके पूछे जाने पर जो शुकदेव जी ने परीक्षित को सुनाई थी।
हाँ, हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म।
और उन्हीं के माध्यम से हम लोगों को ये समस्त शास्त्र आदि प्राप्त होते हैं।
अच्छा, तो वो ओके, तो उन्होंने प्रश्न हम्म।
तो एक समझिए जो सत्संग की परंपरा है ना, सत्संग की संत बैठे हैं, कुछ लोग पूछ रहे हैं, उत्तर दिए जा रहे हैं, ये परंपरा के आचार्य सूत जी हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। उत्तर दिए जा रहे हैं, हाँ, प्रश्न उत्तर। ओके।
ये सूत जी की ही कृपा से दुनिया में ये सत्संग करने की परंपरा चल रही है।
हम्म। ओके, तो ये वहां से चीजें कार्यक्रम शुरू हुआ है सारा।
ये इसी वो सत्संग कार्यक्रम, अगर उसको कार्यक्रम समझिए तो उसके फर्स्ट प्रोड्यूसर सूत जी हैं।
<laughs> बिल्कुल। अ, त्रेता युग में श्री राम के साथ हनुमान जी थे, जो कि एक चिरंजीवी है। ऐसे ही कलयुग में जब कल्कि का अवतार होगा तो क्या उस समय उनके साथ कोई चिरंजीवी होंगे?
देखिए, सारे अवतारों के साथ सारे चिरंजीवी होते हैं।
हम्म।
श्री कृष्ण के साथ भी हनुमान जी थे।
हाँ, वो व- रथ वाली चीज को लेके जब, हाँ।
रथ के क्रम में और भीम से मिले हैं, भीम की परीक्षा ली है, बहुत सारे हनुमान, ये तो आठों चिरंजीवी सभी अवतारों के संग में, इसलिए तो उनको चिरंजीवी कहा जाता है।
हाँ, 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 हाँ। ओके। हम्म। हम्म।
हर समय सारे होते हैं और कुछ कुछ उसमें जुड़ते भी जाते हैं। जैसे अश्वत्थामा है, वो तो कृष्ण अवतार से ही जुड़ा था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
उसके बाद आठों हैं, तो आठों के आठों चिरंजीवी अलग अलग स्थान पर विद्यमान हैं। जैसे परशुराम जी रामलीला में भी थे, कृष्ण लीला में भी हैं।
हम्म।
कृष्ण लीला में भी परशुराम जी, कर्ण को शिक्षा दी परशुराम जी ने, भीष्म से युद्ध किया परशुराम जी ने।
अच्छा। हम्म।
तो इसी प्रकार से कल्कि अवतार भी जब होगा, उसमें भी अष्ट चिरंजीवी अश्वत्थामा बलि व्यास हनुमान विभीषण कृपः परशुरामश्च सप्तैते चिरजीवन मार्कंडे तथाष्टमः, ये इस, इस प्रकार अष्ट चिरंजीवियों का नाम शास्त्रों में उल्लिखित है।
हम्म।
अश्वत्थामा बलि व्यास हनुमानश्च विभीषण, ये सभी के सभी कल्कि के साथ भी उस समय प्रकट होंगे, ऐसा ऋषि मुनि विद्वान लोग कहते हैं।
लिखा गया है। अच्छा, अच्छा। और जैसे कि पहले के युगों में ऋषि मुनि जो है, कोई भी अगर इंसान गलती करता था तो उसको श्राप दे देते थे। आज के कलयुग में हर कोई इंसान गलती कर रहा है, छोटी गलती नहीं, बहुत बड़ी बड़ी गलतियां कर रहा है। तो आज के समय के हिसाब से श्राप के क्या मायने हैं?
देखिए, आज व्यक्ति अपने आप को ही श्राप इतना दे दे रहा है अपने गलत कर्मों से कि दूसरे की श्राप की जरूरत ही नहीं। <laughs> मुझे तो ऐसा लगता है।
तो ये तो, ये तो ये लागू तो पहले भी होता है, क्योंकि पहले भी अगर गलतियां कर रहा है इंसान तो वो भी तो अपने आप को श्राप दे रहा है।
नहीं,
तो मुनियों का इसमें क्या रोल है?
पर पहले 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 समूह गलती नहीं करता था। कोई भीड़ में दो होते थे जो गलती करते थे, जिसके लिए श्राप की आवश्यकता थी।
अच्छा। हम्म।
आज तो एक गलती को समूह इकट्ठा होके सही कह दे रहा है।
हम्म।
तो अगर ऋषि मुनि श्राप देना शुरू कर देना तो समाज के समाज, शहर के शहर, देश के देश खत्म हो जाएंगे।
तो ये वही वाली बात होगी, पहले जो था अपराधी नहीं, अपराधी थे तो ऋषि मुनि श्राप देते थे, अब क्या है, अपराधी तो है, ऋषि मुनि नहीं है श्राप देने के लिए।
नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा, आप मेरी बात नहीं समझे।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक चीज ये समझिएगा, पहले एक रावण था तो एक ने श्राप दे दिया, एक कंस था।
हम्म, हम्म।
आज मैं आपको अभी दिल्ली नोएडा में कितने कंस दिखाऊं बताइए?
हम्म, हम्म।
हाँ, पूरे के पूरे समूह के समूह एकत्रित हो गए। तो अगर कोई ऋषि मुनि सच में श्राप देने पर उतर आए तो एक व्यक्ति नहीं, कितने समूह, कितने समाज, कितने शहरों की समाप्ति हो जाएगी।
हम्म, हम्म।
इसलिए कलयुग के समय श्राप की महिमा बड़ी नहीं है। मैं आपको फिर से एक शब्द दोहराऊंगा, युग धर्म।
हम्म।
हर धर्म जो है ना, वो युग के हिसाब से टाइम के अनुसार रेलेवेंट होता जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे इस समय अश्वमेध यज्ञ करने की सामर्थ्य, वाजपेयी यज्ञ, मैं अगर अश्वमेध वाजपेयी यज्ञ की पूजा सामग्री क्या चाहिए उसी की लिस्ट आपके सामने रख दूं तो बड़े से बड़ा धनपति भी घबरा सकता है।
हम्म।
धरती में ही नहीं मिलेंगे कई सामान तो।
क्योंकि इस समय समय बदल गया, अब हरि नाम संकीर्तन का युग आ गया।
हम्म, हम्म।
जब यज्ञ का युग था तब यज्ञ का युग था। उसी प्रकार से कलयुग श्राप का युग नहीं है, कलयुग तो सुधार का युग है। यहाँ श्राप से नहीं काम बनेगा, यहाँ अवतार के साथ साथ संस्कार चाहिए।
हम्म।
और उद्धव ने श्री कृष्ण से पूछा, अब तो कलयुग आ रहा, अब तो आपकी सबसे जरूरत है, अब आप कहाँ जा रहे हो?
हम्म।
तो कृष्ण बोले, अब अवतार से काम नहीं चलेगा, अब संस्कार से काम चलेगा। इसलिए मैं संतों के रूप में गली गली में कथा और प्रवचनों के माध्यम से जा रहा हूँ, मंदिर और संकीर्तन के माध्यम से जा रहा हूँ, जिससे व्यक्ति के भीतर संस्कार उदित हो सके और वो अपने भीतर सुधार कर सके। इसके पीछे एक और कथा आती है कि जब परीक्षित को अंतिम श्राप दिया गया था, परीक्षित ने जब श्रमिक के गले में सर्प डाल दिया कलयुग के प्रभाव से, उस समय श्रृंगी ऋषि जो उनके बेटा थे, उन्होंने परीक्षित को श्राप दे दिया कि तुमने मेरे पिता का अपमान किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब ये बात श्रमिक को पता चली, तब उन्होंने देखा कि ये तो कलयुग अब हावी हो रहा है।
हम्म।
अपने बेटे का शासन किया कि पुत्र, तूने बिना जाने, तू जानता भी नहीं था कि मेरे गले में सर्प किसने डाला है, और श्राप जैसी इतनी बड़ी बात तूने बिना जाने एक व्यक्ति को दे दी।
हम्म।
इसका मतलब समय का प्रभाव तो तेरे ऊपर भी पड़ रहा है।
तेरे पर है। हम्म।
इसीलिए श्रमिक ने श्राप दिया कि कलयुग में श्राप देने की शक्ति शिथिल पड़ जाए, आशीर्वाद देने की शक्ति बड़ी हो जाए।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
पर मैं सच बात कहूं, अभी भी ऐसे ऐसे सिद्ध महात्मा हैं, उनके भीतर करुणा है, उनके भीतर अभी कहीं ना कहीं एक प्रकार से सहिष्णुता है। और अच्छी बात है कि वो सबको कंट्रोल करके धैर्य से फॉरगिव कर रहे हैं, क्षमा कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
नहीं तो मेरे को तो ऐसा लगता है कि अगर सच में कोई गलत व्यक्ति कृत्य कर रहा है तो अभी भी उनके मुख से निकला हुआ वाक्य ब्रह्म वाक्य की तरह उसके जीवन में ऐसा।
तो वो सर
पर संत ये सब बुरी चीजें देख के हंसते हैं, क्योंकि उन्हें पता है उन्हें श्राप देने की जरूरत ही नहीं। हमारे खुद ही कर्म ऐसे हैं कि हम अपना गड्ढा खुद ही खोद रहे हैं, दूसरे को गड्ढा खोदने की जरूरत ही नहीं है, थोड़े दिन बाद खुद ही गिर जाएंगे हम उसमें।
हम्म। बिल्कुल। पुंडरीक जी, ऐसा कहा जाता है कि कृष्ण के अंश, अ, राधा रानी को बोला जाता है, तो श्री कृष्ण ने अपने अंश को राधा रानी के रूप में क्यों भेजा?
देखिए, श्री कृष्ण के अंश तो सारा ब्रह्मांड ही है, पर राधा, ऐसा बात समझिए, जैसे चंद्रमा की अलग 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 शक्तियां, किरणें होती हैं, सोलह कलाएं होती हैं, ऐसे ही परमात्मा भगवान श्री कृष्ण की अनंत शक्तियां हैं, जिसमें सर्वोत्तम शक्ति है आह्लादिनी शक्ति।
हम्म। हम्म। ओके।
आह्लादिनी शक्ति ही राधा रानी के अंश का मतलब क्या होता है ये भी क्लियर करना पड़ेगा, इसलिए मैंने इसको स्पष्ट कहा, आह्लादिनी शक्ति ही श्री राधा रानी के रूप में इस धरती के ऊपर प्रकट होती है।
हम्म, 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 हम्म।
तो अब क्यों भेजा? क्योंकि भगवान का एक नाम है आत्मा राम।
आत्मा राम किसको, आत्मा राम किसको कहते हैं?
श्री कृष्ण का ही। हम्म। हम्म।
जो अपनी आत्मा में ही रमण करता है। योगी कौन होता है? जो अपनी आत्मा में रमण करता है, अपने में ही रमण करता है, अपने में ही रमता है, है ना।
हम्म हम्म।
ये शब्द बड़ा फेमस है कि हम अपने में ही रम गए।
हम्म।
तो राधा रानी कौन है? कृष्ण की आत्मा है, कृष्ण की आह्लादिनी शक्ति है। तो श्री कृष्ण का नाम आत्मा राम है। अपनी आत्मा राम इस स्वभाव को सार्थक करने के लिए श्री राधा रानी के रूप में श्री कृष्ण और श्री कृष्ण के रूप में श्री राधा रानी। अब इनमें से कौन क्या है ये तो आज तक कोई नहीं बता सकता। ये तो बिंब और प्रतिबिंब की तरह लीला है इस धरती के ऊपर या नित्य गोलोक धाम में।
हम्म।
एक मन है पर दो तन है, एक ही आधार है पर उसकी दो दो एक प्रकार से प्रकाशित अनुभूति है। इस प्रकार से दोनों जन विराजमान होते हैं जुगल के स्वरूप में।
हम्म।
युगल का एक अर्थ होता है कि एक दूसरे के उत्साह, एक दूसरे के रस को बढ़ाने के लिए ये दोनों इसी रूप में प्रकट होते
तो हम लोग जहाँ तक सुनते आए हैं कि कृष्ण जो है उनकी प्रेमिका रही है राधा रानी, आप लोग इसको कैसे मानते हैं?
हैं। नहीं, उसमें तो कोई दोहराई नहीं है।
हम्म।
थोड़ा सा मैं सुधारूंगा कि कृष्ण की प्रेमिका रही है राधा रानी, ये बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
कृष्ण जिनके प्रेमी रहे हैं उनको हम राधा रानी कहते
वाह।
हैं।
वृंदावन में अधिकतर देखा जाता है कि कृष्ण से ज्यादा राधा रानी को माना जाता है, ऐसा क्यों?
जी, क्योंकि राधा रानी है।
हाँ, हाँ।
<laughs> आपने कहा रानी है, इसलिए अब रानी को तो पहले ही मानना पड़ेगा।
बट <laughs> अच्छा। लेकिन ईश्वर के रूप में हमेशा कृष्ण को पूजा जाता है, तो कृष्ण की भक्ति ना करके।
किसी राज्य में रहना है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं। ईश्वर तो कृष्ण रूप में भी है, राधा रूप में भी है।
हम्म, हम्म। हम्म।
एक बात को समझिएगा कि ईश्वर के दो प्रकार के प्रकाश होते हैं।
हम्म। हम्म।
एक होता है ऐश्वर्य, एक होता है माधुर्य। इन दो शब्दों को जरा मैं सरलता से कहने की कोशिश करता हूँ।
हम्म।
एक है ऐश्वर्य, जहां वो अपनी एनर्जी दिखा रहा है कि वो कितना महान है, और माधुर्यता को मैं सरल भाषा में कहूँ कि वो कितना सहज है, कितना नॉर्मल है, कितना सामान्य है।
ओके, महान है। हम्म।
जैसे आप ये समझिए, एक तरफ श्री कृष्ण अर्जुन को विराट रूप दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ उसके ड्राइवर बने हुए हैं, सारथी बने।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
सारथी बनना कोई आपको क्या लगता है कि बस रथ चला रहे हैं? सारथी बनना बहुत बड़ा काम है। घोड़ों के साथ रोज घोड़े की तबे रोज पहले जाते हैं श्री कृष्ण युद्ध में सबसे पहले जाते हैं, रथ को साफ करते हैं। आपको पता है जब रथ चलाया जाता है तो कैसे चलता है? हाथ से नहीं चलता, पैर के जूती का जो कोना होता है ना, उससे सारथी को मार के बताया जाता है कहाँ मुड़ना है।
हम्म।
कि तुम जोर से बोलोगे तो शत्रु पहचान लेगा।
हम्म।
तो ऐसे ये श्री कृष्ण की सरलता है।
एक पूरे महाभारत का वो अश्वमेध यज्ञ का क्रम सजा हुआ है, पता चल रहा है कि पहला पूजन किसका होगा? बोले कृष्ण का होगा।
हम्म।
बोले कहाँ है कृष्ण? बोले पता ही नहीं चल रहा कहाँ है कहाँ है, ढूंढ मची तो पता चला दरवाजे पर खड़े हुए हैं कृष्ण पादा बने जने, जो आ रहे अतिथि हैं उनका हाथ जोड़ के स्वागत कर रहे हैं कि मैं पांडव व्यस्त हैं, मैं उनके प्रतिनिधि रूप में आपका स्वागत करता हूँ।
स्वागत है, वाह। हम्म।
और चलते चलते को अपना जूता चप्पल इधर उधर उतार देता है तो कृष्ण उसको पंक्ति से भी लगा देते हैं। ये श्री कृष्ण की सरलता है, तो ये माधुर्यता है।
अच्छा।
तो एक चीज समझिएगा, कहीं कहीं श्री कृष्ण की ऐश्वर्यता प्रधान होती है और कहीं कहीं श्री कृष्ण की माधुर्यता प्रधान होती है। तो जहां कोई लोग उनसे इसलिए आकर्षित होते हैं क्योंकि वो इतने महान हैं, और कोई लोग इसलिए आकर्षित होते हैं कि वो इतने सरल हैं, इतने सौम्य हैं, नंद नंदन हैं।
हम्म।
तो ब्रज की जो भावना है, ब्रज की भावना में श्री कृष्ण की ईश्वरता नहीं देखी जाती, श्री कृष्ण की सरलता, माधुर्यता दी।
ओके। सरलता।
तभी देखिए एक बच्चा जो 21 किलोमीटर का पर्वत उठा ले 7 कोस का, उसके लिए लोग उसकी पूजा नहीं कर रहे, डंडे लगा रहे हैं कि ले कृष्ण हम हाथ हटा ले तो हम गोवर्धन उठा लेंगे।
सही है।
इससे ब्रज की भक्ति का पता चलता है। ब्रज की भक्ति इसलिए नहीं क्योंकि श्री कृष्ण भगवान है, ब्रज की भक्ति इसलिए कि श्री कृष्ण हमारे हैं, श्री कृष्ण हमारे हैं। तो ये जो माधुर्यता है, ये माधुर्यता की चरम सीमा कब आती है? जब राधा रानी सामने होती है। क्योंकि वैकुंठ में देखिए तो नारायण लेटे और लक्ष्मी चरण दबा रही हैं, और वृंदावन में देखिए तो राधा रानी लेटी हैं, कृष्ण चरण दबा रहे हैं।
हम्म।
बैठो पलोटत राधिका पायन, ये दो एक्सट्रीम हैं ईश्वर के।
हम्म।
तो जो माधुर्य ऐश्वर्यता की चरम सीमा है वैकुंठ, और माधुर्यता की चरम सीमा है गोलोक वृंदावन। इसलिए राधा रानी को वहां प्रधान रूप से रखा जाता है, क्योंकि श्री कृष्ण उनके सामने अपनी संपूर्ण माधुर्यता का प्रकाश करते हैं।
हम्म। एक जगह मैंने सुना है कि श्री कृष्ण विष्णु के अवतार नहीं है।
ये देखिए दो चीज समझनी होगी, विष्णु नाम भी श्री कृष्ण का है, अलग-अलग प्रकार की क्रम है।
हम्म। हम्म।
हमारे पुराणों को कैसे लिखा गया है कि जो शंकराचार्य का पंचायतन है, जैसे जो आपका इष्ट है वो आपके लिए सब कुछ है।
हम्म।
कहने का मतलब अगर शिव पुराण पढ़ेंगे तो वहां लिखा होगा कि शिव जी सब कुछ कर रहे हैं, देवी भागवत पढ़ेंगे तो लिखा होगा देवी जी सब कुछ कर रही हैं।
हम्म। हम्म।
ये क्यों लिखा गया? क्योंकि जहां आप समर्पित हैं वहां आप फुली सरेंडर हो सकें, इसीलिए वहां उसको सबसे टॉप मोस्ट कहा गया।
ओके। टॉप पे माना गया। हम्म, हम्म, हम्म।
तो विष्णु में भी एक है महाविष्णु जो कि वैकुंठ के अधिष्ठात्र हैं, वैकुंठ में रहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वहीं दूसरी तरफ विष्णु नाम श्री कृष्ण का भी है। आपको जानकर आश्चर्य होगा, कृष्ण नाम राम का भी है।
ओके। हम्म।
ये ये प्रश्न इतना आसान, वाल्मीकि रामायण में जब भगवान ने जब रावण का वध कर दिया तो देवताओं ने राम को सबसे पहली बार कृष्ण कहकर पुकारा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये चीज इतनी सरल नहीं है कि कौन किसका अवतार है, कौन किसका अवतार नहीं है, ये तो अलग चीज है।
हम्म।
श्रीमद् भागवत क्या कह रही है कि सारे अवतारों के अवतार श्री कृष्ण हैं।
हम्म।
एते चांस कलह पुंस कृष्णस्तु भगवान स्वयं। भागवत कृष्ण द्वैपायन व्यास की अंतिम कृति है जो सारे पुराणों का सार है, और वो ये बात कह रही है कि जितने अवतार होते हैं वो श्री कृष्ण के ही होते हैं।
हम्म।
श्री कृष्ण से ही अनंत ब्रह्मा विष्णु महेश अनंत अनंत अवतारों का प्राकट्य होता है। विष्णु भी कई प्रकार के हैं, क्षीरोदशाही, पयोब्धिशाही।
हम्म।
इसलिए ये इतनी ये टेक इतनी कोई आसान बात नहीं है।
बिल्कुल।
शास्त्रों को के को ऊपर अपने जीवन को समर्पित कीजिए, बहुत ध्यान से समझिए।
हम्म।
आज आप एक किसी अनपढ़ आदमी को इस ऑफिस में, Speaking Tree के ऑफिस में ले आइए, सब लोग टेबल डेस्क लैपटॉप के सामने बैठे हैं, एक अनपढ़ आदमी क्या समझ पाएगा?
हम्म।
कौन अकाउंट्स देख रहा है, कि कौन मार्केटिंग देख रहा है, कि कौन इसका प्रचार देख रहा है, कोई प्रमोशन देख रहा है। तो टेक्निकल आदमी जानेगा ना कि ये इसमें ये प्रतिभा है, ये इसमें ये प्रतिभा है। रैंडम आदमी नहीं जान सकता। ऐसे ही शास्त्र के अंदर बहुत सारी टेक्निकलिटी है।
हम्म।
कौन किसका अवतार है, अवतार शब्द का अर्थ क्या है, इससे हमारा बड़ा है, तुम्हारा छोटा भगवान है, हमारा छोटा भगवान है, तुम्हारा बड़ा, ये सब गणित मूर्ख लोगों की होती है।
हम्म।
असली लोग इस चक्र में नहीं फंसते, शास्त्र के आधार से उस सब का अनुभव करते हैं। विष्णु में भी श्री कृष्ण का ही स्वरूप विद्यमान है, श्री कृष्ण के भी किसी न किसी अंश में विष्णु विद्यमान है। ये व्यष्टि और समष्टि के सिद्धांत से ईश्वर के स्वरूप को जाना जाता है।
जैसे कि आपने कहा कि शिव पुराण अगर कोई पढ़ेगा तो उसमें उनको गाथा है, उनको ज़्यादा ऊंचा बताया गया है। तो शिव कहे मैं बड़ा हूँ, विष्णु कहे मैं बड़ा हूँ, ब्रह्मा जी कहे मैं बड़ा हूँ, देवी कहे मैं बड़ा हूँ, आम इंसान कोई भी शास्त्र नहीं पढ़ रहा है, वो किसे बड़ा माने?
वो शास्त्र को बड़ा माने और शास्त्र पढ़े, ये बड़ी, और या अगर उसमें इतनी, देखो दो ही चीजें, आप बीमार हो तो या तो डॉक्टर के पास जाओ या मेडिकल साइंस पढ़ो, तीसरा कोई रास्ता नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
तो डॉक्टर का मतलब होता है आप गुरु के पास जाओ, जो शास्त्र जानता हो, जो शब्द ब्रह्म परब्रह्म में निष्णात हो, जो जानकार आदमी हो, उसके पास जाओ और उसके पास बैठ के शास्त्र का अर्थ समझो, अनुभव समझो।
हम्म।
हवा हवा में करने से ठीक है, भगवान तो किसी के ऊपर भी कृपा कर देते हैं, सहज भक्ति करनी है तो कहीं भी समर्थ हो, समर्पण कर लो, कंकड़ में भी शंकर की प्राप्ति हो सकती है।
हम्म। हम्म।
भक्ति इतनी पक्की हो जाए तो, इतनी पक्की हो जाए तो क्या नहीं कहा जा सकता।
भक्ति, हाँ।
धन्ना की कथा बड़ी फेमस है कि मंदिर में पहुंच गया, किसी ने कहा मंदिर में पुजारी जी हैं, इनके पास भगवान है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
धन्ना बड़ा भक्त था, किसान, बिल्कुल छोटा सा गांव का, पहुंच गया। तो उन्होंने कहा वो देते नहीं है भगवान, अपने आसन के नीचे छुपा के रखते हैं।
हाँ। अच्छा।
तो उसने कहा कि भगवान दो, बोले ये ले शालिग्राम। बोले शालिग्राम नहीं चाहिए, तुम्हारे आसन के नीचे वाले चाहिए। किसी ने उसको ऐसे ही मूर्ख बना दिया।
ओके।
तो आसन जो पत्थर के ऊपर आसन डाल के पंजरी बैठे, बोले ले जा ये आसन ले जा। और धन्ना तो बैठ गया कि भगवान भोग लगा के बढ़िया टिक्कड़ बनाए, मक्खन रखा गांव का सब बना के, भगवान खाओ भगवान। तीन दिन हो गए न खाया उसने कि आप खा नहीं रहे, क्या मुझसे भूल हो रही है। रोता रहा रोता रहा।
हाँ।
कहते उस शिला से स्वयं भगवान प्रकट हो गए, प्रकट हो गए, उसका भोजन पाया। अब या तो तुम ऐसे पक्के हो जाओ, ऐसे अड़ जाओ, ऐसे समर्पित हो जाओ, न तो हम ऐसे हो रहे हैं ना हम वैसे हो रहे हैं, अब बीच में अपनी अपनी जुगाड़ हिसाब से चले जा रहे हैं अपने अनुसार, और फिर उसमें व्यर्थ का तर्क कर रहे हैं और उसको सुधारना नहीं चाह रहे।
हम्म। बीच और फिर उसमें तर्क करते हैं। हम्म।
या तो आप शास्त्र पढ़िए और या आप डॉक्टर की डॉक्टर कहे कि आप ये वाली दवाई लीजिए, बोले नहीं मुझे तो यही दवाई लेनी है, तो भाई फिर तू ले ले, हम इसमें डॉक्टर क्या कह सकता है।
हम्म।
और या आप मेडिकल साइंस के विशेषज्ञ हो तो आप डॉक्टर को भी दवाई दे सकते हो, फिर तो क्या तकलीफ है।
हम्म।
तो या तो शास्त्र को जानिए, आप शास्त्र को आस्तिक उसको नहीं कहते जो भगवान को मानता है, आस्तिक उसको कहते हैं जो शास्त्र को मानता है,
हम्म। हम्म। या जो भगवान की मानता है।
नहीं शास्त्र को मानता है, शास्त्र को मानता है।
अच्छा।
ये शास्त्र, ये मनगणंत बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
नास्ति आस्तिको वेद संपन्न, ये शास्त्र की बात है कि आस्तिक उसको कहते हैं। हमारे कई शास्त्र से उसमें ईश्वर की चर्चा भी नहीं है,
हाँ, सुना है मैंने।
पर आस्तिक उसको कहा जाता है जो वेद को स्वीकार करता है, जो शास्त्र को स्वीकार करता है। तो आप सीकर बनिए, इंक्वायरर मत बनिए।
हम्म। हम्म, क्योंकि फिर
हमारा धर्म सीकर बनाता है और सीकर बन के आप आगे चलेंगे तो कहीं ना कहीं किसी मोड़ पर, किसी मोड़ पर मुलाकात हो जाएगी।
आपको हो ही जाएगी, बिल्कुल। एक कहानी है कि जब सागर मंथन हो रहा था तब भगवान विष्णु मोहिनी रूप धारण करके आए थे और भगवान शिव उन पर मोहित हो गए। तो भगवान शिव को उन पर मोहित होने की क्या जरूरत पड़ी?
यहाँ जरूरत नहीं है, यहाँ इन इसी को लीला कहते हैं।
हम्म। अच्छा।
लीला का मतलब होता है अभिनय।
विष्णु की लीला।
हाँ, विष्णु की लीला, शिव की लीला, बस दोनों की ही लीला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शिव तो मोहिनी पर, विष्णु पर कब से मोहित हैं और विष्णु शिव पर कब से मोहित हैं, इस रहस्य को कौन जान सकता है।
हाँ, तभी वो कहते हैं तुम बड़े हो मैं बड़ा हूँ, तुम बड़े, मतलब कि विष्णु कहते हैं आप बड़े हैं, शिव जी जी कहते हैं आप बड़े, एक दोनों को रिस्पेक्ट देते हैं वो।
दोनों बड़े हैं, दोनों बड़े हैं। तो बड़ा वही होता है जो दूसरे को बड़ा बोलता है, वही बड़ा हो सकता है।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो मोहिनी यहाँ ये मतलब ऐसा है कि श्री भगवान जब मोहिनी रूप में प्रकट हुए तो वो कितने परफेक्टली मोहिनी बने कि शिव भी नहीं पहचान सके।
हम्म।
यह समझने की बात यह है कि शिव तक भी जिसको जानते थे वो ऐसा रूप चेंज कर गए कि शिव भी ना पहचान सके कि ये विष्णु है, और बाद में मोहिनी के पीछे आकर्षित हो गए।
हम्म। हम्म।
और एक प्रकार से शिव मोहिनी पर इसलिए भी आकर्षित हुए क्योंकि शिव और मोहिनी के ही मूलतः तत्व से हनुमान जी का जन्म हुआ है।
अच्छा।
हाँ, ये भी पुराणों के भीतर उल्लेख प्राप्त, इसलिए लिखा है शंकर सुबन केसरी नंदन।
केसरी नंदन।
सुबन शब्द का मतलब होता है पुत्र।
अच्छा।
जैसे गोस्वामी जी ने लिखा है ना, शंकर सुबन भवानी के नंदन गाइए गणपति जगबंदन।
हम्म।
गणपति के लिए भी सुबन शब्द आया है। तो जब शंकर मोहिनी से आकर्षित हो गए और उस समय मोहिनी और शंकर के साथ में जो शिव का तेज स्खलित हुआ, वही एक प्रकार से हनुमत्व के रूप में प्रकट हुआ। इसलिए ये हरि भी सुत है, हरि के भक्त भी हैं, हरि भी हैं। हरि का मतलब बानर भी होता है और हर भी हैं, और दोनों की परंपरा में हनुमान जी का प्रवेश है।
बिल्कुल बिल्कुल। कलयुग की भक्ति या उसे कहें सतयुग की भक्ति से अगर कंपैरिजन करें, कहाँ कमी है?
सतयुग नहीं, कोई भक्ति में कोई कमी नहीं होती, भक्ति तो बराबर सी ही होती है।
हम्म।
मैं फिर भी अगर आपसे एक बात कहूंगा कि सतयुग की भक्ति वर्तमान में स्थित है, कलयुग की भक्ति कल के लिए है। बीता हुआ कल हमारा अच्छा हो गया होता, आने वाला कल या तो शिकायतें हैं या कामनाएं हैं।
हम्म।
ऐसा हमारे साथ क्यों हो गया और ऐसा हमारे साथ हो जाए, यही अंतर है।
हम्म, फ्यूचर की। हम्म हम्म।
सतयुग की भक्ति में पवित्रता थी, कलयुग की भक्ति में थोड़ा मनगढ़ंतपना है।
हम्म।
पर एक और बात आपसे कहूं, सतयुग में भक्ति जितनी कठिन है, कलयुग में उतनी आसान है। क्योंकि बड़े से बड़ा काम भी सतयुग में करने के बाद थोड़ी कमी हो जाए तो वो नोटिस होगी, नोटिस होगी, सफल नहीं होगा।
हाँ, ये सफल नहीं होता था। अच्छा। हम्म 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 हम्म।
और कलयुग में कभी-कभी कलयुग की वजह से कोई बड़ी भूल भी हो जाए, पर भगवान के नाम का मन में साफ सुमिरन हो तो भगवान उसे स्वीकार करके कलयुग के जीव का उद्धार करते
तभी शायद कहीं ना कहीं इंसान भक्ति करने में उसको लगता है कि बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, बहुत सब कुछ करना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, फिर भी भगवान प्रसन्न नहीं होते।
हैं। ना, भक्ति का सीधा अर्थ है कि भगवान से संबंध बनाइए।
हम्म।
आप पूजा को भक्ति समझ रही है।
वही जो भी हम लोग सारा डिस्कस करते ही आ रहे हैं।
हाँ, पूजा को भक्ति मत समझिए।
हम्म।
पूजा का मतलब पूजा करना है।
हम्म हम्म हम्म।
पूजा जो करता भक्त नहीं होता, जो पूजा करता है पुजारी होता है। जो दर्शन करता है वो दर्शनार्थी होता है।
बिल्कुल। हम्म। मूर्ति पूजा कब से शुरू हुई थी?
सदा से थी, क्यों नहीं थी? राम के समय भी थी, सतयुग के समय भी थी, सदा से।
हम्म।
मूर्ति का शब्द भी समय समझना होगा पहले।
हम्म।
हम उसको मूर्ति शब्द नहीं कह सकते।
हम्म।
एक प्रकार से जैसे किसी भी साधन में भगवान का आवाहन होकर उसे विराजमान किया जाता है और उसके माध्यम से देवता की अर्चना की जाती है, सदा से थी।
हम्म।
कितने स्थान, एक दक्षिण में मंदिर है श्रीरंगम, जो श्री नारायण का स्वरूप है, बहुत विशाल, उसकी सेवा स्वयं राम जी करते थे।
हम्म।
और जब विभीषण जाने लगा तो भगवान ने कहा मैं आपके बिना कैसे रहूंगा? विभीषण ने कहा, तो पर प्रभु ने कहा ये ले, मैं यही मैं हूं, तो तू ले जा।
हम्म।
और वो विग्रह अभी भी श्रीरंगम में, जो त्रिचनापल्ली के पास में दक्षिण में पड़ता है, तो वहां पर विराजमान है।
अच्छा। हम्म।
तो सदा से ही थी। अब हिस्टोरियंस मूर्ति का द्रविडियन कोई ना कोई तर्क रखते हैं कि उस समय भी थी।
हम्म।
2000 साल पहले रोमन कल्चर में भी मूर्तियों को स्थापित किया जाता था।
हम्म।
स्टिल अगर आप ब्रिटिश एम्पायर में या कई जगह देखिए तो रोमन स्कल्पचर्स विश्व में इटली और ब्रिटिश काल के समय प्राप्त होते हैं।
हम्म।
परंतु ये तो सब एक हिस्टोरिक कार्बन डेटिंग है जो एग्जिस्टिंग मूर्ति है उनकी। पर अगर हम स्क्रिप्चरल वाइज देखें तो सदा से थी।
अच्छा। हम्म।
भारतीय परंपरा में तो सदा से भगवान की पूजा का विधान है।
हम्म, ठीक है।
मूर्ति का मतलब है कि ये मेरे पर्सनल गॉड है, मतलब एक है भगवान जो सबके, ओके।
हम्म।
अब मूर्ति का मतलब है जो सबका है वो इस रूप में मेरा है,
मेरा है।
ये अर्थ है, मूल में ये अर्थ है।
हम्म।
तो ये तो सदा से, उसके रूप अलग अलग हैं, किसी समय कैसी बनती थी, जैसे जैसे आर्ट फाइन होती गई ऐसे ऐसे मूर्ति भी साफ होती गई। कि समय टासी हथौड़ी चलती थी, अब तो लेजर कटिंग आ जाती है, एक सेकंड में निकाल लीजिए। अब तो मैंने सुना थ्री डी प्रिंटिंग ही कर दीजिए मूर्ति का, आगे भविष्य में ए आई खुद मूर्ति बनाने लग जाएगा तो कोई बड़ी बात नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती गई, उसके शेप, साइज, उसको बनाने की प्रक्रियाएं, पर पहली कितनी फाइन आर्ट थी जो दो दो हजार साल से इस समय तक जीवित है, और वो भी समझिए।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तो ये सदा से थी, जो सबका है वो इस रूप में मेरा है, यही इसका अर्थ है, यही इसका अर्थ
मेरा हम्म। चलिए थोड़ा सा आपके जीवन के बारे में भी जान लेते हैं। अ, जहाँ बचपन में बच्चे जो हैं खिलौनों से खेलते हैं, टॉफियाँ खाते हैं, चॉकलेट्स खाते हैं, उस उम्र में आप श्लोकों के साथ खेल रहे हैं।
है।
ऐसा आपके अंदर कौन सी उमंग उत्साह था? आपने कभी नहीं सोचा कि मुझे इस बच्चे की तरह अपना बचपन जीना चाहिए या मुझे ये नहीं किया तो मेरा बचपन खराब हो जाएगा?
देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि अगर सोच लेता तो बच्चा नहीं होता कोई।
<laughs>
अगर सोचना शुरू कर दे तो बच्चा नहीं, उसको सोच अपने चारों तरफ से मिलती है।
हम्म। हम्म।
जैसा वातावरण होता है वैसी उसकी सोच बनती है। तो ये तो मेरे पिताजी की, मेरी माँ की, मेरी दादाजी की, सबकी, मेरे परिवार की मुझ पर ऐसी कृपा है। ऐसा नहीं कि मैंने टॉफ़ी नहीं खाई, कि मैं खेला नहीं, कि मैंने ऊधम नहीं किया, सब कुछ किया।
<laughs> हाँ।
पर उसके साथ साथ मेरे को इस तरीके का वातावरण भी मिला कि मैं बचपन से ही, और वो चीज़ मैं अपनी आगे वाली जनरेशन में भी देख रहा हूँ।
हम्म। भी मिला। हम्म।
मेरी दो बेटियाँ हैं, छोटा बच्चा है, वो बचपन से जब रोज़ देख रहा है कि मंदिर क्या है। आज आप मैं जैसे मैं कहीं-कहीं कथाएं करता हूँ तो बहुत सारे बच्चे हैं, आते भी हैं उसमें, पर खेलते हैं, डिस्टर्ब भी होता है। मैं मना नहीं करता, सबको आना चाहिए, पर कम से कम इतने अभ्यास से मेरी बच्चियों को पता है कि अगर ये कथा चल रही है तो हमें कितना साइलेंट मैक्सिमम पॉसिबल वो लोग बैठते हैं।
हुँ।
और कई फिर ऐसे पुराने हमारे से जुड़े हुए परिवार हैं, वैष्णव हैं, जो कि बचपन से इस चीज़ के अभ्यासी हैं, तो वो अभी तो जैसा वातावरण चारों तरफ बनता है वैसे ही बच्चा क्रिएट होने लग जाता है, वैसे ही उसके जीवन में अनुभव प्रकट होने लग जाता है।
हुँ। हुँ।
तो मेरे वृंदावन का वातावरण मुझे मिला और फिर एक विद्वान परिवार में जन्म लेने का मुझे अवसर मिला।
परिवार में आप हुँ।
शायद मैं माँ के गर्भ में ही हूँगा जब भी कितनी कथाएं सुन ली होंगी। उसके बाद बचपन से पिताजी करते थे, दादाजी थे, वृंदावन में बड़े बड़े विद्वान रोज ही संत आते रहते थे और आज भी मेरे पास वो सौभाग्य बना। तो उसने मेरे हृदय में ये संस्कारों का जन्म किया। और मुझे याद है कि कोई भी खेल भी होता था तो एक मुझे याद है कि एक श्लोक था, वो मुझे कंठस्थ करना था, याद नहीं हो रहा था।
हुँ। अच्छा।
तो मेरे पिताजी ने मुझे ट्रिक दी। मैं क्रिकेट खेलने का बड़ा शौकीन था और बड़ा रनअप जो है वो बड़ा लंबा लिया करता था क्योंकि हाइट भी ठीक थी।
<laughs> अच्छा।
तो पिताजी बोले कि रनअप जब बॉल है ना, बॉल, तो बॉल जब हाथ में लेता है वो वहाँ से दौड़ता है, तो वो श्लोक बोल, जैसे ही रनअप पूरा होता है और तेरा श्लोक भी पूरा हो जाता है।
हाँ।
वो मेरा जीवन का पहला श्लोक मैंने याद किया था जब मैं चार साल का था, चार पाँच साल का। तो रनअप लेकर के दौड़ता था और उसी में मैंने पहला श्लोक अच्युतानंत गोविंद नामोच्चारण भेषजात रोगाह रागाह विनश्यन्ति सत्यम सत्यम वदाम्यहम।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
फिर बॉल फेंकता था और सामने वाला बंदा आउट भी हो जाता था। <laughs> तो और मजा आता था, फिर रोज वो एक आध दो दे देते थे।
हाँ।
तो बस ऐसे ही दोनों खेल में ही, खेल खेल में हम पढ़ाई, आज तो कहते हैं लर्न बाय फन, आज प्ले स्कूल में खेलने ही भेजते हैं बिकॉज खेल में ही तो एजुकेशन कराई जाती है।
खेल-खेल में। हुँ। हुँ।
तो आप खेल में ही संस्कृति को जोड़ लीजिए, खेलने दीजिए थोड़ा सा मट्टी में बच्चे को, मट्टी से जुड़ेगा वो।
हुँ।
थोड़ा सा मॉडर्न होइए, वेस्टर्न मत होइए।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो जब आपने 7 साल की अ, जैसे मैंने आपके बारे में पढ़ा 7 साल की उम्र में ही आपने गीता के श्लोक पढ़ना शुरू कर दिया था, प्रवचन देना शुरू कर दिया था, तो वो आपका अनुभव कैसा था?
बड़ा अद्भुत था, बहुत अद्भुत।
हुँ।
मुझे याद है कि उसके पीछे मेरे पिताजी अचानक बोले, उनका मेरे आश्रम में ही आयोजन था, उन्होंने कहा आज तुमने बोलना है दो मिनट, बोल लोगे?
हुँ। अच्छा। हाँ।
तो मैंने कहा जी मैं बोल लूँगा।
अच्छा।
ऐसी मैं देखता ही था, मेरे लिए बड़ी यूज टू सी प्रोसेस थी, तो पूरा कॉन्फिडेंस था और वो लोग मेरे सामने थे और जो सामने बैठे थे वो भी सब जाने पहचाने से ही थे।
तो फुल कॉन्फिडेंस था आपको कि मैं बोल लूँगा। हाँ। हाँ।
तो मुझे बहुत वो अभी भी दिन मुझे बड़े अच्छे से याद है। मेरी माँ उस दिन बहुत खुश थी, मुझे बहुत आशीर्वाद दिया उन्होंने।
अच्छा। हुँ।
मेरे पिताजी की भी आनंद की सीमा नहीं थी और वो चीज़ देख के मैं बड़ा खुश था क्योंकि मैंने ऐसा किया कुछ करके आओ, तो जिन लोगों को आप आसपास देखो उनका जो रिएक्शन है वो आपके भीतर मोटिवेशन या डिमोटिवेशन करता है।
हम्म। करता है, बिल्कुल।
तो जब मैं ऐसा कुछ करके आया तो मैंने पूरी फैमिली या जो मेरे सराउंडिंग्स में डिवोटीज थे वो जो रिस्पॉन्ड कर रहे थे, मैं तो छोटा था, वो देख के मुझे इतना, मैंने जीवन में कभी अनुभव नहीं किया और वो ऊर्जा अभी भी मेरे पास बिल्कुल सेव्ड है।
हम्म। हम्म।
मेमोरी एक बिल्कुल शार्प मेमोरी मुझे याद है स्टेज का कलर कैसा था, लोग सामने कैसे बैठे थे, एक भी बिंदु नहीं भूला उस दिन का, और वो मेरे लिए बहुत बहुत मोटिवेशन का डे है।
बिल्कुल। अ, कोई भी आप जैसे आप अपनी कथाओं में प्रसंग सुनाते हैं, अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई भी एक प्रसंग वृंदावन की महिमा का, कोई भी एक प्रसंग आप हमारे दर्शकों को सुनाइए।
देखिए, वृंदावन तो ऐसी अद्भुत जगह है जहाँ जहाँ का कण कण भी भगवान का स्वरूप है। श्लोक आता यत्र प्रविष्ट सकलोपि जंतु आनंद सच्चित घनतामुपैति, जहाँ प्रवेश करने वाला जीव जंतु भी भगवान के समान हो जाता है।
हम्म।
पर पूरे वृंदावन में सबसे बड़ी महिमा जो है वो वृंदावन की माटी की है, रज की है।
हम्म।
ऐसा कहते हैं जहाँ रज में ब्रह्म मिल जाता है उसको ब्रज कहा जाता है।
हम्म।
ब्रज का मतलब क्या है? जहाँ रज में ब्रह्म मिल जाए। इसलिए कितने संत महात्मा वैष्णव हैं जो नित्य अपने तिलक के रूप में, अपने मुख में तृण रूप में वृंदावन के रज की खूब सेवा करते हैं, महिमा करते हैं। दुर्भाग्य है आजकल के डेवलपमेंट की वजह से वो कई जगह शिथिल पड़ रही है, पर उसको सरवाइव करना ज़रूरी है।
ओह। हम्म।
आपने अचानक पूछा तो मेरे मन में एक प्रसंग एकदम से प्रेरित हुआ, वृंदा जो ब्रज रज का ऐसा प्रेरित हुआ।
हम्म। हम्म।
कल्याण जो गीता प्रेस गोरखपुर एक छापा करती है, मासिक और वार्षिक एक प्रकार से मैगजीन, उस पत्रिका में भी उसका उल्लेख प्राप्त हुआ था, मैंने उसी में पढ़ा था बहुत वर्षों पहले।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
एक बार पत्नी थी, वो बड़ी भक्त थी और पति ठीक है आस्तिक था, पर उसका इतना कोई कनेक्शन नहीं था।
हम्म।
और सही बात तो ये है कि वो थोड़ा दुराचारी टाइप का ही था, उल्टा सीधे काम करता था, सब खाता पीता था, ये था।
अच्छा। हम्म।
पत्नी बड़ी अच्छी थी।
हम्म।
उनकी विवाह की सालगिरह हुई तो उन्होंने विचार किया कि हम आ, पत्नी बोली क्या चाहिए, तो बोला आप एक बार वृंदावन चलिए, मैं यही चाहती हूँ बस। तो उसको खुश करने के लिए वो मान गया कि मैं चलता हूँ।
चला गया। हम्म।
और कहते हैं कि मथुरा ट्रेन शुरू हो गई थी, बहुत पुरानी बात भी नहीं है, उस पत्रिका में ये कहानी लिखी थी। तो मथुरा स्टेशन पे वो उतरा ही और वृंदावन की तरफ आ ही रहा था, तभी सामने से एक बड़ा तेज उग्र और बड़ा गुस्सैल एक बैल आया और बैल ने उसको बड़ी जोर से ठोकर मारी।
हम्म। अच्छा।
बैल का सींग भी होगा वो भी उसको लग गया होगा और कहते वहीं उसके प्राण निकल गए, वो वहीं पर मर गया।
ओ।
पर मरने से ऐसा हुआ कि संत लोग पहचान जाते, जब आपका शरीर छूटता है ना तो कई लोग होते हैं जिनका मलमूत्र निकल जाता है, कई लोग हैं जिनका मुंह खुला रह जाता है, कई लोग हैं जिनकी नासिका में से, कई लोग होते हैं बिल्कुल शांत से होते हैं, आंखें बंद, नाक मुंह बंद, कोई मलमूत्र भी बिस्तर नहीं गीला हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब कहते हैं कि यहाँ ब्रह्मरंध्र होता है एक छोटा सा, बीच में छिद्र। जब बच्चे को देखो तो यहाँ ऐसा कोमल होता है ना, तो एक हेयर लाइन छोटा सा छिद्र होता है, तो उसमें से जब प्राण निकल जाते हैं तो वो व्यक्ति को सीधी मुक्ति मिलती है।
हाँ, वो बहुत सॉफ्ट होता है।
तो जब वो इतनी जोर से ठोकर लगने के बाद कोई गिरेगा तो ट्रेजेडी में तो उसका कैसा बैड फेस हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
पर जब वो धरती पर पड़ा था तो ऐसा लगता था कि कोई योगी हो, ऐसा था। और उसके प्राण भी यहाँ से निकले, ऐसा संतों ने देखा। और आसमान में भी मौसम बहुत अच्छा, ऐसा लगा कि देवता आए हैं, ऐसा आया है। तो सब संत आश्चर्य में पड़ गए।
हम्म।
और उसकी पत्नी ऑफकोर्स रो रही थी, दुखी थी।
हम्म।
तो कुछ देर बाद संत बड़ी जोर से जय जयकार करने लगे। तो पत्नी दो मिनट बाद शांत हुई और सब संतों ने जाके पूछा कि तेरा पति तो कोई महान व्यक्ति लगता है, कितना बड़ा साधक, कितना बड़ा सिद्ध होगा कि एक तो उसको ब्रजनगरी में शरीर छोड़ने को मिला और देख इतनी बड़ी ट्रेजेडी, इतनी जोर से सींग लगा, उसके बाद भी उसके प्राण यहाँ से निकल गए, ऐसा श्रेष्ठ व्यक्ति, ये क्या कौन, क्या कोई बड़ा योगी था, भजन करता था, तप करता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पत्नी आश्चर्य में पड़ गई, बोले महाराज जी ये तो बिल्कुल ही उल्टा था, ये तो आप लोगों की ब्रज की कृपा है, अब ठीक है, अब चले गए, सब अच्छा ही था, पर सच बात कहूँ तो ये तो एक नंबर का दुराचारी था, खाता था पीता था, कल ही रात में नशे में था, ऐसा था वैसा था।
ये तो कर, हाँ। हम्म।
तो सब संत भी आश्चर्य में पड़ गए।
कि क्या हुआ?
उसी समय एक वृद्ध महात्मा वहां से गुजर रहे थे। तो सब संतों ने उन वृद्ध महात्माओं की शरणागति ली कि संत जी आप कुछ ज्ञान दीजिए, ये तो हमने आज तक ऐसा नज़ारा नहीं देखा।
अच्छा। हम्म।
तो उस संत ने उस बैल की तरफ इशारा किया, वो भी, भी पास खड़ा हुआ था। बोले ये पता है कैसे हुआ? वो देखो बैल को ध्यान से देखो, वो बैल जब इसने इसको सींग से प्रहार किया, उस समय इस बैल की सींग पर वृंदावन की रज लगी हुई थी, क्योंकि वृंदावन की रज में सिर मार के आ रहा था।
हम्म।
अब इसका भाग्य प्रारब्ध तो यही था कि आज इसकी मृत्यु होनी थी।
ओ।
ये पत्नी की कृपा थी, उसका भजन था, उसका पुण्य था कि वो आज उसको ब्रज में ले आई।
जो ले आई।
और दूसरा उसी के प्रभाव से आज ये बैल ने उसको जब प्रहार किया तो उसको वृंदावन की रज मिल गई, और रज का ये प्रभाव हुआ कि उसको साक्षात ब्रह्म कृष्ण की प्राप्ति हो गई। तब से ऐसी वृंदावन और उसके रज की महिमा है। इसलिए जो भी वृंदावन जाए उसकी रज को प्रणाम करे, उस रज को महत्व दे।
हम्म।
धीरे धीरे जो वहाँ डेवलपमेंट भी हो रहा है, इवन गवर्नमेंट जो डेवलपमेंट कर रही है, जो प्राइवेट लोग डेवलपमेंट्स कर रहे हैं, जो लोग रह रहे हैं, वो खूब रज को महत्व दें। ये जीवन का बहुत बड़ा सार्थक सुंदर प्रयोग है।
हम्म।
जो लोग परिक्रमाएं देते हैं वो नंगे चरण इसलिए ही देते हैं कि उनको रज की प्राप्ति हो। पता है मुझे सड़क बन गई है, मैं भी देता हूँ तो कोशिश करके नंगे चरण ही देता हूँ। सब नंगे चरण देंगे तो सबको समझ आएगा कि रज क्यों होनी चाहिए।
हम्म। राज की, हाँ।
और वही महिमा के साथ व्रज की सबसे तो जहाँ ब्रज में ब्रह्म मिल जाए उसको ब्रज कहते हैं।
आपने कभी अपने क्योंकि आप तो बचपन से ही अ, अ, कथाएं कर रहे हैं, तो कभी आपने अपने जीवन में कृष्ण का या राधा रानी का सेवाओं में या प्रसंगों में कभी अनुभव किया है?
अब ये तो आपने बहुत गहरी बात बोल दी, ये तो भजन की बात है, ये तो प्राइवेट बात है, इसका पब्लिक से कोई <laughs> मतलब नहीं है।
हम्म।
पर मैं एक बात कहूँगा कि जिसने कृष्ण को देखा होता है उसमें कृष्ण दिखने लगता है, यही उसका प्रमाण है।
हम्म।
कहने से नहीं दिखता वो, बताने में जिस जिसने पाया वो क्या बताएगा, जो शब्दातीत है, जिसने पाया वो क्या बताएगा।
हम्म। बिल्कुल, शब्द ही नहीं।
मैं कभी, मैं दोनों चीज कहूँगा, मैं रोज मिलता हूँ और अभी तक नहीं भी मिला हूँ, क्योंकि मिल गया होता तो यहाँ नहीं बैठा होता आपके पास, और वैसे कहूँ तो रोज ही मिलता हूँगा।
रोज मिलते हैं।
तो अब ये कोई ऐसी आपको कैरिज्मेटिक कोई घटना तो नहीं बता सकता। हालांकि बहुत सारे राधा-रमण जी की सेवा में, ठाकुर जी की सेवा में बहुत सारे रोज के से अनुभव जीवन में प्रतीत होते हैं, <clears throat> बिलग बिलग मंदिरों में, बिलग बिलग स्थानों पर, और वो अनुभव से ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान सदा सदा नज़र में रखे हुए हैं, साथ में ही हैं, और ये अनुभव बहुत पर्याप्त है, बहुत पर्याप्त है।
हम्म। हम्म।
और एक और बात है कि मैं आ, कोई ऐसी बहुत चाह नहीं है कि बिल्कुल मेरे सामने खड़े हों कि मुझे अपना वो स्वरूप दिखाएं, उनकी नज़र में है, ये बात बड़ी पर्याप्त है।
हम्म।
ऐसा अनुभव अनेकों बार होता है। एक मैं छोटा सा ठाकुर जी की सेवा का अनुभव बता देता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा था, कुछ सालों पहले मेरी राधा-रमण जी की सेवा थी, तो ऐसी मन में भावना बनी कि मुझे एक विशेष बहुत महत्वपूर्ण बहुत खास इत्र एक किसी ने दिया।
हम्म। अच्छा।
और कहता था बड़ा कीमती इत्र है, बड़ा कीमती।
अच्छा। हम्म हम्म।
मैंने सोचा ठीक है, मैं थोड़ा सा इतना जानकार नहीं था।
हम्म।
अब मैं ठाकुर जी की सेवा में उस इत्र को ले गया।
हम्म।
थोड़ा सा मौसम हो गया था अक्टूबर नवंबर का, ठंडी सी शुरू सी हो गई थी।
हम्म हम्म। हम्म।
और वो जो इत्र होगा वो ठंडी तासीर का होगा।
अच्छा।
मतलब वो ठंडों ठंड वाला होगा, ठंडी करता लगाओ तो, गर्मी में लगाओ तो ठंडा करे, ऐसा होगा।
हम्म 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 हम्म। हाँ हाँ, ठंडा करता है। हम्म हम्म।
तो पूरा तो नहीं, पर जब कोई इत्र होता तो थोड़ा सा भगवान के चरणों में लगा दिया जाता है।
ठीक।
तो छोटा सा ऐसा हमने इत्र लगा दिया। अब उसके बाद में करके मैं वापस आ गया। और रात में मैं सोऊं तो मेरे को ऐसा लगे पैर में कि मेरे जने कितनी ठंड लग रही है।
हम्म।
चलो मुझे लगे कल्पना हो सकती है।
हम्म।
जो मेरे साथ दो लोग सेवा में थे वो सुबेरे अगले दिन मिले तो थोड़ा थोड़ा ऐसा लंगड़ लंगड़ के चल रहे।
हम्म।
हमने कहा क्या बात हो गई? बोले पता नहीं यार, कल हम जब यहाँ से गए पैर में हमें बड़ी ठंड लग रही है। उसी समय एक वृद्ध हमारे गोसाई जी हैं, वो भी घर के बड़े, तो उनका उसी समय फोन आता है, ये 4-5 साल पुरानी बात ही है कि बेटा मुझे स्वप्न में श्री जी, हम लोग प्रेम में ठाकुर जी को श्री जी बोलते हैं, कि कोई स्वप्न में मुझे संकेत किया, कल क्या कोई तुमने ठंडा इत्र लगाया था क्या?
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
क्योंकि मुझे भी ठंड लगती रही, तो मेरे तो आश्चर्य की सीमा नहीं थी कि ठाकुर जी ने मानो इस भावना से संकेत कर दिया।
हाँ। हम्म।
यही प्रमाण है कि वो साक्षात सजीव प्रभु वहाँ विराजमान होते हैं। फिर हम लोगों ने क्षमा मांग के थोड़ा सा बढ़िया रात में उस दिन गर्म वाले इत्र से मालिश करी और हमको भी गट बढ़िया सी नींद आई।
<laughs> हाँ, अद्भुत है। अ, कभी जैसे अगर आ, जैसे आप अपने अनुभव हमारे दर्शकों के साथ शेयर कर रहे हैं, अगर आप हमारे दर्शकों को कोई ऐसी बात जो आप कहना चाहते हैं वो ज़रूर कहें।
मैं ये कहूँगा कि अपने जीवन को सिंपल सहज बनाइए। सिंपल से मेरा मतलब ऑर्डिनरी नहीं, सॉल्यूशन को टैप करना सीखिए।
हम्म।
जो खुशी है ना उसको हमें टैप करना पड़ेगा।
हम्म।
दुख तो चारों तरफ से घेरने आएगा ही आएगा, अंधेरा तो खुद ही आते ही आता है, पर दिया जलाने के लिए दिया सलाई घिसनी पड़ती है ना।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ऐसा ही मानना है कि जीवन को बिल्कुल भगवान पर भरोसा रखकर सहज बना लीजिए। कुछ चीज़ आपके अनुसार हो रही है तो उसको भगवान की कृपा मानिए, कुछ चीज़ आपके अनुसार नहीं हो रही है उसको प्रभु की इच्छा मान के स्वीकार कीजिए। दोनों चीज़ों को स्वीकार किए के खुश रहने की आदत बनाइए। अनकंडीशनल स्माइल जीवन में लेकर आइए। बिना किसी कारण के आप प्रसन्न अगर रह सकते हैं, अपने एकांत को आप डेकोरेट कर सकते हैं।
हम्म।
अकेलापन और एकांत दो अलग चीज़ें होती हैं। जीवन को अकेलेपन से एकांत की तरफ ले जाइए।
हम्म।
अकेलापन डर है, एकांत उत्सव है, एकांत साधना है, एकांत भजन है।
हम्म।
अकेलापन डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, अकेलापन अवसाद है, चिंता है, भय है, क्रोध है। एकांत तो प्रेम है, एकांत उत्सव है, एकांत उल्लास है। तो जीवन को बहुत सिंपल रखिए। अपनी फैमिली को इम्पोर्टेंस दीजिए, अपने फ्रेंड्स को के लिए जो अच्छा कर सकते हैं करिए। और एक सबसे बात अल्टीमेट बात कहूँगा कि हमारा देश प्रोग्रेसिव फॉर्मेट में है और इसको एक समय अवसर बनाए, पूरी दुनिया इस समय देश को देख रही है।
हम्म। हम्म।
इसलिए आप जिस फील्ड में, उस फील्ड में थोड़ा सा ज़्यादा करने की कोशिश कीजिए। अगर आप पत्रकार हैं तो थोड़ी अपनी कैपेसिटी को 5% बढ़ा लीजिए।
हम्म।
आप अगर प्रचारक हैं, धर्म गुरु हैं, तो थोड़ा सा उसको रेलेवेंट बना लीजिए। जातियों से, परंपराओं से थोड़ा सा ऊपर उठ के धर्म को लेकर के आइए। अगर आप डॉक्टर हैं थोड़ी सी अपनी हॉस्पिटल के साथ हॉस्पिटैलिटी को भी साथ में रख लीजिए। थोड़ी हॉस्पिटल तो बड़े बड़े हैं, थोड़ा सा एक दो कमरे हॉस्पिटैलिटी के भी अपने जीवन में आ जाएं। अगर आप वकील हैं तो कई बार आप थोड़ा अर्थ से भी ऊपर उठकर किसी की सेवा में आ जाए। ऐसे कुछ दो दो चार चार परसेंट एफर्ट हर लेवल का आदमी, रिक्शे वाले से लेके और हवाई जहाज चलाने वाला, एक खोखा चलाने वाले से एक मल्टी मल्टीनेशनल कंपनी चलाने वाला व्यक्ति एक साथ समूह में एक साथ काम शुरू करेगा।
हम्म।
आ, मुझे लगता है उस दिन राम जी के सामने जितने लोग बैठे थे वो वही थे, वो सब जरा सा पाँच पाँच परसेंट एफर्ट आगे बढ़ा लेंगे।
हाँ।
इस समय देश, पूरी दुनिया इंडिया को देख रही है, भारत को देख रही है, और आप सबके एफर्ट से ये विश्व बड़ा होगा, ये ये देश विश्व के सामने बड़ा होगा, देश बड़ा होगा, आप बड़े होंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप बड़े होंगे तो आपके जीवन में आनंद बड़ा होगा, प्रसन्नता बड़ी होगी। थोड़ी सी भक्ति को जोड़ दीजिए, ऐसी कोशिश कीजिए कि हम दिन दिनचर्या में थोड़ी सी पूरी दिनचर्या में कुछ टाइम शरीर को देते हैं, कुछ टाइम एंटरटेनमेंट को देते हैं, थोड़ा सा टाइम फैमिली को देते हैं, थोड़ा टाइम फ्रेंड्स को देते हैं, थोड़ा टाइम फ़ोन को देते हैं। जरा सा एक आध मिनट का टाइम आप भगवान को देखिए, देकर देखिए, जीवन में कुछ कुछ शांति के राह पर आप आगे बढ़ें।
बिल्कुल, बिल्कुल। हमारे दर्शकों के साथ इतने वंडरफुल बात शेयर करने के लिए, अपने अनुभव से, अपने ज्ञान से ओतप्रोत करने के लिए, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपके प्रश्न भी अद्भुत थे, आपको बहुत बहुत आभार आंचल जी, धन्यवाद।
बहुत-बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ pundrik goswami ji, जिन्होंने अपनी अनुभव से, जिन्होंने अपनी प्रसंगों से हम लोगों को ज्ञान से ओतप्रोत किया। अगली बार फिर मिलूंगी एक और नई आध्यात्मिक गुरु के साथ, एक और नई जानकारी के साथ। आप देखते रहिए Speaking Tree। नमस्कार।